जय हिंद स्टूडेंट्स, I am Prathamesh Ranjani और मैं आप सभी का defence wallah के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म के ऊपर बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज polity का एक नया टॉपिक हम पढ़ने वाले हैं। पार्लियामेंट के बारे में हमने जान लिया था, लोकसभा क्या है, राज्यसभा क्या है, इलेक्शंस कैसे होते हैं, एलिजिबिलिटी क्या होती है, जितने इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स थे लोकसभा के बारे में, राज्यसभा के बारे में हमने डिटेल से उन आर्टिकल्स को जाना था। आज पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग्स के बारे में हम जानेंगे कि हमारे जो पार्लियामेंट है उसके अंदर प्रोसीडिंग्स किस तरीके से होती है, जो बिल्स आते हैं वो बिल किस तरीके से पास किए जाते हैं, वोटिंग होती है, वोटिंग कितने टाइप की होती है, उसमें किस तरह की मेजॉरिटी चाहिए, जो बिल्स आते हैं वो बिल्स कितने तरह के होते हैं, जैसे अगर ऑर्डिनरी बिल की बात की जाए, मनी बिल की बात की जाए, फाइनेंस बिल की बात की जाए, उन सब के बारे में जानेंगे। और साथ ही साथ ये जानेंगे कि पार्लियामेंट के अंदर कुछ डिफरेंट डिफरेंट थिंग्स भी होती है, जैसे एक जीरो आवर के बारे में आपने सुना होगा, उसके बारे में हम जानेंगे। क्वेश्चन आवर्स क्या होते हैं, कितने तरह के क्वेश्चंस होते हैं, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर पूछे जाते हैं। सिर्फ अगर आप सीडीएस की तैयारी कर रहे हैं तो ही नहीं, आप कोई भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, चाहे फिर वो छोटी एग्जामिनेशन हो या बड़ी एग्जामिनेशन हो, हर एग्जामिनेशन के अंदर यहां से क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। कई बार डायरेक्टली पूछे जाते हैं, कई बार इनडायरेक्टली पूछे जाते हैं। तो क्वेश्चंस को सॉल्व करना बहुत ज्यादा जरूरी भी हो जाता है। पर मैं एक चीज हमेशा कहता हूं, मेरी इस बात को हमेशा याद रखना कि जब भी किसी चीज को पढ़ो, मैं सिर्फ polity की बात नहीं कर रहा हूं यहां पर, किसी भी टॉपिक से आप किसी भी टीचर से पढ़ रहे हो polity या किसी से कुछ भी पढ़ रहे हो, एक चीज को बस ध्यान रखना कि पढ़ते समय उसे मगअप करने की कोशिश मत करो, उसको समझो, उसको समझते जाओ। जैसे एग्जाम्पल की मैं बात करूं, अगर हम पार्लियामेंट पढ़ रहे हैं, लोकसभा हमने पढ़ा है, तो आपको क्या करना है, लोकसभा को समझना है। और समझने के बाद जब भी करंट अफेयर्स के अंदर करंट में कोई न्यूज आती है लोकसभा की, कि लोकसभा के अंदर लोकसभा डिसॉल्व हो गई है या लोकसभा के अंदर मेजॉरिटी कम हो गई है, इसलिए एक नो कॉन्फिडेंस मोशन लाया गया है, तो ये चीजें आपको समझ में आनी चाहिए। देखिए, शिक्षा और ज्ञान का मतलब यही होता है। शिक्षा ज्ञान का मतलब ये नहीं होता कि आपने किसी चीज को रट लिया। ज्ञान का मतलब होता है कि आपने उस चीज को समझा है और समझने के बाद आप दूसरी चीजों के साथ, दूसरे पॉइंट्स के साथ उसको कनेक्ट कर पा रहे हैं। चलिए आज का स्टार्ट करते हैं हम लोग हमारा जो लेक्चर है। आज लेक्चर नाइन है हमारा, parliamentary proceedings के बारे में हम पढ़ेंगे। पार्लियामेंट की जितनी प्रोसीडिंग्स है उनके बारे में जानेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर क्वेश्चन आवर्स के बारे में भी जानेंगे, क्वेश्चन आवर, जीरो आवर के बारे में जानेंगे। साथ ही साथ जितने भी टाइप ऑफ मेजॉरिटी होती है, ठीक है, उसके बारे में भी हम यहाँ पर जानेंगे, ताकि किसी भी तरह का क्वेश्चन अगर आता है तो वो आप क्वेश्चन को आराम से कवर कर लें। अब देखिए, जब पार्लियामेंट की शुरुआत होती है तो पार्लियामेंट की शुरुआत में पार्लियामेंट के सेशंस लगाए जाते हैं। सेशंस मतलब आप ये समझ के चलिए कि एक ऐसा पीरियड है जिस समय पर हमारी लोकसभा, राज्यसभा बैठती है। लोकसभा के अंदर अलग-अलग जो है वो मीटिंग्स होती है, अलग-अलग मुद्दों पे बात होती है, बिल्स प्रेजेंट किए जाते हैं, बिल्स पे वोटिंग होती है। अगर आपको लगता है कि पूरे बारह महीने ये सब चलता रहता है तो आप गलत है, ऐसा नहीं होता है। एक पर्टिकुलर टाइम होता है, इस टाइम फ्रेम के अंदर ये सारी चीजें की जाती हैं और ये जो टाइम होता है इसे कहा जाता है सेशंस। और पार्लियामेंट के अगर मेजरली हम बात करें सेशंस के बारे में कहा दिया गया है तो आर्टिकल 85 पार्लियामेंट के सेशंस के बारे में बात करता है। सेशन का क्या मतलब होता है?
आप इसे कुछ ऐसा समझिए कि आप स्कूल में जा रहे हैं और स्कूल जाने का एक पीरियड फिक्स कर दिया गया, टाइम फिक्स कर दिया गया। जैसे आप जनवरी से फरवरी तक स्कूल जाएंगे, उसके बाद मार्च में छुट्टी रहेगी, अप्रैल से लेके मई तक आप स्कूल जाएंगे, तो ये टाइम फिक्स कर दिया गया और उसी टाइम पर स्कूल में पढ़ाई हो रही है, ये मान के चलिए। उसी तरीके से जो सेशंस होते हैं इस समय पर सारे जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो मिलते हैं। लोकसभा के अंदर भी यही हो रहा है और राज्यसभा के अंदर भी हो रहा है, दोनों के सेशंस होते हैं। याद रखिएगा, ऐसा नहीं होता है कि लोकसभा का ही सेशन हो रहा है, राज्यसभा का नहीं होता है, दोनों के सेशंस होते हैं। इन सेशंस के अंदर सारे मेंबर्स आते हैं, मिलते हैं, बिल पास करवाते हैं, बहस होती है कई मुद्दों के ऊपर। अब ये सेशंस के बारे में किस आर्टिकल के अंदर कहा गया है, तो आर्टिकल याद रखिए, आर्टिकल 85 पार्लियामेंट्री सेशंस की बात करता है। आर्टिकल पूछे जाते हैं कई बार। अब कितने तरह के सेशंस होते हैं पार्लियामेंट में, कि जैसा कि मैंने आपको बताया कि साल भर तो पार्लियामेंट चल नहीं रही है। पार्लियामेंट के मेजरली तीन सेशंस होते हैं, नाम याद रखिएगा। पहला यहां पर अगर हम बात करें तो यहां पर अगर बजट सेशन की हम बात करेंगे, बजट सेशन फरवरी से मई तक चलता है। जैसा कि हमारा बजट आ जाता है तो इस सेशन को कहा जाता है बजट सेशन, जो कि फरवरी से मई तक चलता है। उसके बाद हमारा आता है मानसून सेशन। मानसून सेशन यहां पर चलता है जुलाई से सितंबर तक, और विंटर सेशन की बात की जाए तो वो नवंबर से दिसंबर तक चलता है। देखिए सेशन एक्सटेंड भी हो जाते हैं, आगे भी बढ़ जाते हैं, ऐसा नहीं है, बट एक टेंटेटिव पीरियड की अगर मैं बात करूं, एक टेंटेटिव टाइम की बात करूं, जो एवरेज टाइम होता है वो हमने यहां पर आपको बता दिया है। तो आप ये मत समझिएगा कि सर कई बार तो सेशंस आगे बढ़ जाते हैं या जो सेशन है वो ज्यादा भी चला जाता है, जुलाई से लेकर सितंबर के भी आगे चला गया है, तो ये हो जाता है। यहाँ पर हमने एक टेंटेटिव टाइम बताया हुआ कि एटलीस्ट जो एवरेज है वो इस मंथ के अंदर ये चीजें होती है। तो याद रखिएगा, प्रश्न क्या पूछा जाता है कि पार्लियामेंट के कितने सेशंस होते हैं। पार्लियामेंट के तीन सेशंस होते हैं। क्या मैक्सिमम नंबर ऑफ सेशंस है ये, क्या सिर्फ तीन ही सेशंस होते हैं पार्लियामेंट के? अब तीन सेशंस का मतलब है कि इस टाइम के ऊपर पार्लियामेंट के जो भी मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट है वो आकर मिलते हैं, बहस करते हैं, बजट बनाते हैं, बजट प्रेजेंट किया जाता है, अलग-अलग पॉलिसीज बनाते हैं, अलग-अलग प्लान्स को लेकर आते हैं, सारी चीजें इसी के अंदर होती है। पर क्या मैक्सिमम सिर्फ तीन सेशंस हो सकते हैं? ऐसा नहीं है। मैक्सिमम याद रखिएगा, मैक्सिमम की कोई लिमिट यहाँ पर एग्जैक्टली नहीं डिफाइंड है। कई बार स्पेशल सेशंस भी बुलाए जाते हैं, कोई भी इंपॉर्टेंट मुद्दा होता है उसको लेकर, तो याद रखिएगा। बट जो प्रॉपर सेशंस अगर हम बात की जाए, जो प्रॉपर सेशन हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में आर्टिकल 85 के अंदर जो चीजें दी गई है उसके अकॉर्डिंग तीन सेशंस की बात की गई। अब हर सेशन के अंदर क्या होता है, अब मान लीजिए एक सेशन चल रहा है हमारा मानसून सेशन, जो कि जुलाई से लेकर सितंबर तक चलता है। अब इन सेशंस के अंदर डिफरेंट डिफरेंट मीटिंग्स होती है, कई सारी मीटिंग्स होती है। अब जैसे लिखा है यहां पर, a session contains many meetings, बहुत सारी मीटिंग्स होती है। मतलब आप ये समझिए कि जितनी बार ये मिल रहा है उतनी बार इसकी मीटिंग हो रही है। ओके, एक दिन मिला तो एक पहली मीटिंग हो गई, दूसरे दिन मिल रहे तो दूसरी मीटिंग हो गई। और हर मीटिंग के अंदर ये पॉइंट ध्यान से सुनिएगा, हर मीटिंग के अंदर दो सिटिंग्स होती है, दो बारे मेंबर्स आपस में मिलते हैं। मतलब एक दिन के अंदर एक मीटिंग हुई और एक मीटिंग के अंदर दो सिटिंग होती है। पहली सिटिंग होती है ग्यारह बजे से लेके एक बजे तक, सुबह ग्यारह से एक तक ये फर्स्ट सिटिंग होती है और उसके बाद जो दूसरी सिटिंग होती है वो यहाँ पर होती है दो बजे से लेके छह बजे तक। इसे कहा जाता है post lunch sitting. Post lunch इसलिए इसलिए कहा जा रहा है बिकॉज लंच के बाद ये सिटिंग होती है। ओके, तो एक दिन के अंदर एक मीटिंग हो रही है और इस मीटिंग के अंदर दो सिटिंग्स होती है और हर सेशन के अंदर ऐसे कई सारी मीटिंग्स होती है और कई सारी सिटिंग्स होती है। अब दूसरी सिटिंग का टाइम याद रखिएगा दो बजे से लेके छह बजे तक होती है। तो इस तरीके से सेशंस चलते हैं। अब एक सवाल आता है यहाँ पर कि मिनिमम सेशंस कितने होने चाहिए। देखिए एक पॉइंट हमारे संविधान में लिखा है, ये कहता है यहाँ पर कि जो मैक्सिमम गैप है दो सेशंस के बीच का, मतलब बजट सेशन मान लीजिए और मानसून सेशन, एग्जांपल की हम बात करते हैं, ध्यान से सुनिएगा। मान लीजिए हमारा बजट सेशन है और ये मानसून सेशन है, इन दो सेशंस के बीच का जो मैक्सिमम गैप है, मैक्सिमम गैप है याद रखिएगा वो सिक्स मंथ से ज्यादा नहीं हो सकता है। मैक्सिमम गैप सिक्स मंथ से ज्यादा कभी भी नहीं हो सकता है दो सेशंस के बीच का। ये कई बार क्वेश्चन पूछा भी गया है और कई बार इस क्वेश्चन को घुमा के भी पूछा गया है। घुमा के क्या पूछते हैं वो मैं भी आपको बता दूंगा, बट ये याद रखिए यहां पर साफ साफ लिखा है कि किन्हीं भी दो सेशंस के बीच में जो डिफरेंस है, जो मैक्सिमम गैप है, वो छह महीने से ज्यादा नहीं हो सकता। एक और पॉइंट याद रखिएगा कि दो सेशंस के बीच का जो टाइम होता है ना, जहां पर पार्लियामेंट नहीं मिल रही है, इसे कहा जाता है रिसेस। नोट कर लीजिएगा, दो सेशंस के बीच का जो टाइम है इसे रिसेस कहा जाता है, बिकॉज स्कूल में भी रिसेस होता है, रिसेस के अंदर हम लोग नहीं रहते। उसी तरीके से जो दो सेशंस के बीच का जो गैप होता है इसे रिसेस कहा जाता है। अब इस क्वेश्चन को कई बार घुमाकर पूछा जाता है। घुमाकर वो ऐसा पूछते हैं कि एक साल में मैक्सिमम की हम बात करेंगे या मिनिमम की बात करें तो याद रखिएगा क्वेश्चन जो है वो मैक्सिमम के ऊपर कभी भी नहीं पूछा जाएगा, क्योंकि मैक्सिमम मैंने आपको बता दिया है कि मैक्सिमम ऐसा नहीं है कि तीन ही सेशंस आते हैं। मिनिमम के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है कि एक साल में मिनिमम कितने सेशंस होने चाहिए पार्लियामेंट के। देखिए पार्लियामेंट की मैं बात कर रहा हूं, आप कंफ्यूज मत होइएगा कि मैं सिर्फ लोकसभा की या राज्यसभा की बात कर रहा हूं, यहां पर हम पार्लियामेंट की बात कर रहे हैं। क्वेश्चन इस तरीके से आता है कि पार्लियामेंट के एक साल में मिनिमम कितने सेशंस होने चाहिए। अब इसका आंसर यहां पर आ जाएगा दो, क्योंकि मैं आपको बता चुका हूं कि मैक्सिमम गैप एक सेशंस के बीच, दो सेशंस के बीच का कितना हो सकता है, छह महीने। तो यहां पर अगर आप इस तरीके से देखेंगे छह महीने और अगेन छह महीने, तो दो सेशंस यहां पर मिनिमम होने चाहिए पूरे साल के अंदर। ये इसका आंसर है और इसको कई बार कई क्वेश्चंस के अंदर पूछा भी गया है। तो ये पॉइंट याद रखिएगा कि जो मैक्सिमम गैप अलाउ है दो सेशंस के बीच में वो कितना है, छह महीने है। और एक साल में पार्लियामेंट के दो सेशंस होते हैं, दो बार तो कम से कम, कम से कम मिलना ही पड़ेगा पार्लियामेंट को। क्लियर है? अब देखिए जब पार्लियामेंट के सेशंस होते हैं, इन सेशंस के अंदर कई तरह की प्रोसीडिंग्स की जाती है, नए बिल को पास किया जाता है, बिल्स के ऊपर बहस की जाती है, नई पॉलिसीज को इंप्लीमेंट करने की कोशिश की जाती है। आपने देखा होगा कि जो अपोजिशन है वो सरकार की पॉलिसीज को क्रिटिसाइज भी करता है। अब जब राज्यसभा और लोकसभा की हम दोनों की ही बात करते हैं, हमने दोनों में देखा था कि दोनों के अंदर प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स होते हैं। उनका क्या काम होता है? उनका काम होता है कि राज्यसभा हो या लोकसभा, उसकी कार्रवाई को नियंत्रित करना, कंट्रोल करना, रूल्स एंड रेगुलेशंस बना के रखना, डेकोरम मेंटेन करना।
जैसे कि लोकसभा के अंदर जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं वो होते हैं हमारे लोकसभा के स्पीकर, जो कि अभी कौन है, ओम बिरला जी। और राज्यसभा के अंदर अगर हम बात करें तो राज्यसभा के अंदर जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं वो होते हैं चेयरमैन ऑफ राज्यसभा, जो कि हमारे देश के उप राष्ट्रपति होते हैं, वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। इस पॉइंट को याद रखिएगा। अब जब ये सेशंस होते हैं, इन सेशंस के अंदर अलग-अलग प्रोसीडिंग्स चल रही है, सेशंस चल रहे होते हैं, तो इन सेशंस को लेकर कई तरह की चीजें होती हैं। कई तरह की चीजें मतलब सेशंस को स्टार्ट करना है, सेशन को एंड करना है, सेशन को इंटरवल के लिए ले जाना है, इसके लिए कई तरह के वर्ड्स का यूज किया जाता है, कई तरह के टर्म्स का यूज किया जाता है। ये टर्म्स आपके लिए जानना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्जामिनेशन के अंदर इनसे क्वेश्चन कई बार बनते हैं। जैसे पहले हम टर्म की बात करेंगे, पहला टर्म है समनिंग। समनिंग का क्या मतलब होता है? समन का मतलब होता है बुलाना। अगर लीगल टर्म्स में किसी को बुलाने की आप बात करते हैं उसे कहा जाता है समन करना। आपने एग्जाम्पल भी सुना होगा कि उस व्यक्ति को, उस पर्सन को कोर्ट में समन किया गया, बुलाया गया। तो जब दोनों हाउसेस को बुलाया जाता है नए सेशंस के लिए, तो दोनों हाउसेस को समन करने का काम कौन करते हैं? समनिंग का जो पावर है वो हमारे देश के राष्ट्रपति के पास है। नोट कर लीजिएगा, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि समन कौन करता है? समन करते हैं राष्ट्रपति। Summoning is the process of calling all members of the parliament to meet. Parliament के सारे मेंबर्स को जब मिलने बुलाया जाता है तो यहां पर हमारे देश के जो राष्ट्रपति जी हैं ये वो कार्य करते हैं। और जो टर्म यूज किया जाता है दोनों सेशंस को, दोनों हाउसेस को बुलाने के लिए, उसे कहा जाता है समन। तो समनिंग का पावर किसके पास है? देश के राष्ट्रपति जी के पास से। नोट कर लीजिएगा क्योंकि ऑप्शन के अंदर स्पीकर आएगा, राज्यसभा के चेयरमैन आएगा, बट यहां पर वो आंसर नहीं होना चाहिए आपका। आपका आंसर होना चाहिए कि जो समनिंग का पावर है, किसी भी सेशन को बुलाने का जो पावर है, समन करने का, दोनों हाउसेस को समन करने का जो पावर है वो किसके पास होता है? वो हमारे देश के राष्ट्रपति जी के पास होता है। दूसरा एक इंपॉर्टेंट वर्ड आता है इसमें एडजर्नमेंट। एडजर्नमेंट का क्या मतलब होता है? एडजर्नमेंट का बेसिकली मतलब ये होता है कि जब किसी भी हाउस के, चाहे वो हम लोकसभा की बात करें, राज्यसभा की बात करें, एक मीटिंग को खत्म करना है, terminate the sitting of the house house for a specific time. एक दिन में हमने बताया था एक मीटिंग के अंदर दो सिटिंग्स होती हैं। अब अगर किसी सिटिंग को खत्म करना है कि आज की सिटिंग ये कंप्लीट हो गई, आज की जो प्रोसेस था वो कंप्लीट हो गया है और अगली बार हम कब मिलने वाले हैं, एक स्पेसिफिक टाइम बता दिया जाता है कि अब हम कल सुबह मिलेंगे। या सीधी सीधी बात की जाए कि अगर सुबह वाली सिटिंग है ग्यारह बजे की वाली, ग्यारह से एक तक वो सिटिंग होती है, एक बजे वो सिटिंग खत्म हो रही है और लोकसभा के जो स्पीकर हैं वो डायरेक्टली बोलते हैं कि अब हम कब मिलने वाले, अब हम दो बजे मिलेंगे, मतलब स्पेसिफिक टाइम बता दिया जाता है। तो जिस वर्ड का भी यूज करते हैं वो करते हैं हाउस is adjourn. तो एडजर्नमेंट का जो पावर है, हाउस को एडजर्न करने का पावर है, वो किसके पास होता है? वो होता है प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पास। लोकसभा में स्पीकर के पास होगा।
राज्यसभा में हमारे चेयरमैन के पास होगा। याद रखिएगा एडजर्नमेंट के अंदर एक पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है कि यहाँ पर जो टाइम है वो फिक्स होता है, आपको बता दिया जाता है कि नेक्स्ट टाइम कब मिलना है। यही पॉइंट इंपॉर्टेंट है एडजर्नमेंट के अंदर। देखिए लिखा हुआ है for a specific period of time, एक स्पेसिफिक टाइम बता दिया जाता है कि अब हम इतने घंटे बाद मिलेंगे, अब हम इस दिन मिलेंगे। तो ये पॉइंट याद रखिएगा, ये किसके अंदर आता है? यह होता है एडजर्नमेंट के अंदर। एडजर्नमेंट का जो पावर है वो सिर्फ और सिर्फ प्रिसाइडिंग ऑफिसर के पास है। जैसे लोकसभा के अंदर हमारे स्पीकर जी हैं और राज्यसभा के अंदर हमारे चेयरमैन जो कि हमारे देश के उपराष्ट्रपति होते हैं। इसी तरह एक और वर्ड होता है एडजर्नमेंट की तरह, adjournment sine die. Adjournment sine die का मतलब एग्जैक्टली सेम होता है, इसमें भी सिटिंग को खत्म करने की बात की जाती है, बट इसमें एक पॉइंट होता है, अगली बार कब मिलने वाले हैं ये नहीं बताया जाता है। इनडेफिनेट पीरियड ऑफ टाइम, जैसे एडजर्नमेंट के अंदर तो बता दिया था कि अब हम एक घंटे बाद मिलेंगे, अगले दिन मिलेंगे या इतनी तारीख को मिलेंगे, बट एडजर्नमेंट साइन डाई के अंदर कोई भी स्पेसिफिक टाइम नहीं बताया जाता है कि अब हम कब मिलने वाले हैं। बेसिकली ये तब किया जाता है जब पूरा सेशन ओवर होने वाला रहता है, और इसीलिए लोकसभा के जो स्पीकर होते हैं या राज्यसभा के जो हमारे चेयरमैन होते हैं वो नहीं बोलते कि अगली बार हम कब मिलेंगे। तो ये वर्ड यूज किया जाता है, इस वर्ड में याद रखिएगा, इसमें टाइम नहीं फिक्स होता है कि अगली बार कब मिलने वाले हैं। इसका उपयोग भी कौन कर सकता है? प्रिसाइडिंग ऑफिसर ही ये निर्देश देते हैं, ये डायरेक्शन भी प्रिसाइडिंग ऑफिसर ही देते हैं। जैसे कि लोकसभा के अंदर हमारे स्पीकर और राज्यसभा के अंदर हमारे राज्यसभा के चेयरमैन। तो ये याद रखिएगा, क्वेश्चन इसी तरीके का बनता है कि ये करता कौन है। अब नेक्स्ट हमारा आता है प्रोरोगेशन। प्रोरोगेशन जनरली होता है कि जब adjournment sine die presiding officer इस वर्ड का यूज कर देते हैं, मतलब वो नहीं बताते हैं स्पेसिफिक टाइम के लिए कि अगली बार कब मीटिंग होने वाली है। इसका सीधा सीधा मतलब ये रहता है बेसिकली कि अब सेशन खत्म होने वाला है। अब सेशन को एंड कौन कर रहा है? सेशन को एंड करने के लिए जिस टर्म का यूज किया जाता है उसे कहा जाता है प्रोरोगेशन। और सेशन को एंड करने का ये जो अधिकार है वो किसके पास होता है? सिर्फ और सिर्फ हमारे देश के राष्ट्रपति के पास होता है। जैसे बजट सेशन कंप्लीट हो गया, बजट सेशन की लास्ट मीटिंग में हमारे लोकसभा के स्पीकर ने कहा एडजर्नमेंट साइन डाई। उन्होंने क्या कह दिया कि बस आज की मीटिंग खत्म हो गई, अब अगली बार कब मिलने वाले वो नहीं पता है, क्योंकि अब मिलने ही नहीं वाले, सेशन खत्म होने वाला है, बट सेशन खत्म होने की घोषणा वो नहीं कर सकते। तो जब भी वो एडजर्नमेंट साइन डाई बोलते हैं उसके कुछ ही समय बाद जो है राष्ट्रपति जी जो है वो अपने इस पावर का यूज करते हैं और प्रोरोगेशन टर्म को यूज करके सेशन को एंड कर देते हैं। तो याद रखिएगा प्रोरोगेशन का जो पावर है वो किसके पास है? वो राष्ट्रपति जी के पास है। और ये किया जाता है किसी सेशन को एंड करने के लिए, जैसे बजट सेशन खत्म हो गया तो बजट सेशन को एंड कर दिया है, मानसून सेशन खत्म हो गया तो मानसून सेशन को एंड कर दिया है, या विंटर सेशन खत्म हो चुका है तो उस विंटर सेशन को एंड करने के लिए इस टर्म का यूज किया जाता है। I hope आपको चीजें समझ में आ रही होगी, क्योंकि काफी इंपॉर्टेंट ये टर्म्स है और वेरियस एग्जामिनेशंस के अंदर इस टर्म से क्वेश्चन पूछे गए हैं। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट टर्म होता है, वो होता है डिसोल्यूशन, डिसॉल्व हो जाना। अब देखिए डिसोल्यूशन की बात करें तो यहाँ पर हम दोनों हाउसेस की बात करें तो पहली बात, Lok Sabha is subjected to dissolution, सिर्फ लोकसभा ही डिसॉल्व होती है। हर पांच साल में हम देखते हैं कि नए चुनाव होते हैं, नई सरकार आती है, सिर्फ Lok Sabha is subjected to dissolution, याद रखिएगा सिर्फ लोकसभा ही डिसॉल्व होती है। राज्यसभा तो परमानेंट हाउस है, तो राज्यसभा का कभी भी डिसोल्यूशन नहीं होता है। अब जो डिसोल्यूशन होता है कि जो end of the existing house, के पूरा का पूरा हाउस का ही एंड हो जाए, मतलब मान लीजिए अभी हमारी लोकसभा 2019 में इलेक्शन हुए हैं, ये सेवनटीन्थ लोकसभा है, सत्रहवीं लोकसभा है, ये कब तक चलेगी? ये चलेगी 2024 तक। 2024 मतलब पांच साल तक ये चलेगी। अब पांच साल के बाद इसका क्या हो जाएगा? डिसोल्यूशन हो जाएगा। अब ये डिसोल्यूशन कैसा होगा? ये ऑटोमेटिक डिसोल्यूशन हो जाएगा। ऑटोमेटिक डिसोल्यूशन मतलब यहां पर कोई पहले पांच साल से पहले हाउस को डिसॉल्व नहीं कर रहा है, पांच साल कंप्लीट हो गए हैं, ऑटोमेटिकली हमारे संविधान में लिखा है कि लोकसभा का जो पीरियड है वो कितना होना चाहिए, वो पांच साल हो सकता है। यहां पर हाँ एक अमेंडमेंट आया था, उस अमेंडमेंट के थ्रू जो लोकसभा का कार्यकाल है उसे छह साल कर दिया गया था। मुझे बताइएगा कौन सा अमेंडमेंट था वो। इसके बाद दूसरा जो डिसोल्यूशन होता है वो होता है प्रेसिडेंट के द्वारा, जो पांच साल से पहले ही कर देते हैं। हाँ जी, प्रेसिडेंट भी जो है वो लोकसभा को डिसॉल्व कर सकते हैं, बट इसकी एक कंडीशन होती है। कंडीशन क्या होती है? देखिए, लोकसभा में किसी भी पार्टी की सरकार कब तक रहती है? उस पार्टी की सरकार तब तक रहती है जब तक लोकसभा में उस पार्टी के पास मेजॉरिटी है। चलिए इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं, एग्जाम्पल से चीजें थोड़ी सी आसान हो जाती है। मान लीजिए कि लोकसभा के अंदर टोटल सीट्स थी हंड्रेड और दो ही पॉलिटिकल पार्टी सत्ता के अंदर थी, दो ही पॉलिटिकल पार्टी चुनाव लड़ रही थी। एक पॉलिटिकल पार्टी को थर्टी सीट्स मिली है यहां पर और एक पॉलिटिकल पार्टी को सेवेंटी सीट्स मिल गई है। अब देखिए, मतलब जो पूरी हमारी लोकसभा है उसमें थर्टी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट एक पॉलिटिकल पार्टी के, मान लेते हैं पॉलिटिकल पार्टी बी है, और seventy member of parliaments political party A से बिलोंग करते हैं। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि दोनों पार्टीज में से किस पार्टी की सरकार हमारे देश में है, आंसर काफी आसान होगा कि सर जिस पार्टी के पास ज्यादा number of number of member of parliament है, मतलब जिस पार्टी की सीट ज्यादा है लोकसभा में, ऑब्वियसली पार्टी ए की सरकार यहां पर होगी, पार्टी ए की गवर्नमेंट यहां पर होगी। पर ये इनकी गवर्नमेंट बनी क्यों है, इसका रीजन क्या है? इसका सीधा सीधा रीजन है कि इस पार्टी के पास मेजॉरिटी है, जो नंबर ऑफ सीट्स हैं उस नंबर ऑफ सीट्स का 50% प्लस इस पार्टी के पास है, पार्टी ए के पास है, इसलिए पार्टी जो है वो मेजॉरिटी में है और अब इसकी सरकार चल रही है। अब होता यह है कि एक बार पांच साल के बाद इलेक्शन हो रहे हैं, इलेक्शन हुआ और इस तरह का रिजल्ट निकल कर आता है कि पार्टी ए मेजॉरिटी के अंदर है। पर यह याद रखिएगा कि पूरे पांच सालों तक जो पार्टी सत्ता के अंदर है, जो पार्टी गवर्नमेंट में है, उसे इस मेजॉरिटी को बना के रखना होता है। ऐसा नहीं कि पहले साल तो सत्तर मेंबर ऑफ पार्लियामेंट थे, दूसरे साल कुछ मेंबर्स इस पार्टी के हट गए और इस पार्टी में जाके चले गए, या उन्होंने अपने इस पार्टी से इस्तीफा दे दिया, ये नहीं हो सकता है। दैट्स वाई कई बार होता यह है कि साल के या पांच साल के बीच के अंदर ही कोई भी पॉलिटिकल पार्टी अपनी मेजॉरिटी खो देती है। खो कैसे देती है इसके बारे में भी हम बात करेंगे। इसके काफी सारे एग्जाम्पल है, जैसे कि अभी महाराष्ट्र के अंदर ये चीज हुई थी, उससे पहले मध्य प्रदेश में भी सेम कंडीशन आई थी और बहुत सारी जगह पर यह चीज हुई है। अब देखिए होता क्या है ऐसी कंडीशन में, मान लीजिए इस पॉलिटिकल पार्टी के, जिसकी हम यहां पर बात कर रहे हैं, सत्तर मेंबर्स जो है यहां पर इस पॉलिटिकल पार्टी के थे। अब हुआ ये कि एक साल के बाद, एक साल तक सरकार ठीक चली, एक साल के बाद इस सेवेंटी मेंबर्स में से थर्टी मेंबर्स को ये लग रहा है कि अब वो इस पॉलिटिकल पार्टी को, पार्टी ए को सपोर्ट नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि पार्टी ए इनकी बात, इनकी खुद की पार्टी इनकी बात नहीं मान रही है और अब ये पार्टी ए को सपोर्ट नहीं करते हैं। अब क्या होगा कि ये जो थर्टी मेंबर्स है ये कहाँ चले जाते हैं? ये जाना चाहते हैं पार्टी बी के अंदर। अब अगर ये थर्टी मेंबर्स पार्टी बी में चले गए तो इनके पास कितने मेंबर्स हो जाएंगे? इनके पास हो जाएंगे सिक्सटी और इनके पास कितने रह जाएंगे? फोर्टी रह जाएंगे। तो ऐसे टाइम पे मेजॉरिटी में अब कौन सी पार्टी आ रही है? ऐसे टाइम पे मेजॉरिटी में पार्टी बी आ रही है। तो ऐसी कंडीशन के अंदर होता यह है कि अगर ऐसा लगता है अपोजिशन पार्टी को पर्टिकुलरली कि अब जो सत्तारूढ़ दल है उसकी मेजॉरिटी कम हो गई है, लोगों का जो विश्वास है, जो ट्रस्ट है, वो इस पार्टी पे खत्म होता जा रहा है और पार्टी के अंदर ही जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है उनका ट्रस्ट भी अपनी पार्टी से खत्म होता जा रहा है। तो ऐसे समय पर जो विपक्ष है, जो अपोजिशन है, वो पॉलिटिकल पार्टी जो कि सत्ता के अंदर है उसे अपनी मेजॉरिटी प्रूफ करने के लिए कहता है, उसे अपना कॉन्फिडेंस प्रूफ करने के लिए कहता है। और ऐसी कंडीशन में एक मोशन पास करवाया जाता है, एक मोशन आता है जिसे कहा जाता है नो कॉन्फिडेंस मोशन। मतलब इस कॉन्फिडेंस मोशन, इस मोशन में इस तरीके से दिखाया जाता है कि जो पॉलिटिकल पार्टी सत्ता के अंदर है अब उसके पास मेजॉरिटी नहीं रही है। देखिए इसमें कुछ पॉइंट्स याद रखिएगा, ये सिर्फ लोकसभा के अंदर ही प्रेजेंट किया जा सकता है नो कॉन्फिडेंस मोशन। अब क्या होता है, मान लीजिए कि हमारी जो अपोजिशन पार्टी थी, अपोजिशन पार्टी बी थी, वो एक नो कॉन्फिडेंस मोशन पास करना चाहती है, किसके अगेंस्ट? पार्टी ए के अगेंस्ट। बिकॉज पार्टी ए भले ही सत्ता में है बट उनके पास मेजॉरिटी नहीं है, बिकॉज सत्ता में वही बना रह सकता है, सरकार उसी की बन सकती जो कि मेजॉरिटी के अंदर हो। अब यहां पर क्या होता है, ये नो कॉन्फिडेंस मोशन सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में ही पास किया जा सकता है। याद रखिएगा, लोकसभा में ही प्रेजेंट किया जा सकता है, पास तो ये बाद में होगा, लोकसभा के अंदर ही प्रेजेंट किया जा सकता है। और जब ये आता है तो उसके बाद जो पार्टी सत्ता के अंदर है उन्हें कॉन्फिडेंस प्रूफ करना पड़ता है। अब होता यह है कि इस नो कॉन्फिडेंस मोशन को लाने के लिए 50 मेंबर्स के सिग्नेचर होने चाहिए। सिग्नेचर की बात करें मतलब 50 मेंबर्स का सपोर्ट होना चाहिए, लोकसभा की 50 मेंबर से सपोर्ट में होने चाहिए, वो किसी भी पार्टी के हो सकते हैं, लोकसभा के 50 मेंबर से सपोर्ट में होना चाहिए कि हाँ इस चीज को, इस मोशन को लेकर आना चाहिए, तभी इस मोशन की जो प्रोसेस है वो स्टार्ट की जा सकती है। उसके बाद लोकसभा के स्पीकर डिसाइड करते हैं कि इस मोशन को प्रेजेंट करना है नहीं करना है। इसके बाद वोटिंग की जाती है, वोटिंग की एक डेट डिसाइड की जाती है। अब वोटिंग क्यों की जा रही है? वोटिंग इसलिए की जाती है कि जितने भी मेंबर्स हैं, मतलब अगर ये 100 मेंबर्स हमने यहाँ पर लिए थे लोकसभा के अंदर, ये 100 के 100 मेंबर्स वोट करते हैं कि वो किस पार्टी के साथ हैं, वो पार्टी ए के साथ है या बी के साथ है। अब अगर वोटिंग में ये होता है कि पार्टी ए को 30 ही मेंबर सपोर्ट करते हैं और पार्टी बी जो है उसको 70 मेंबर सपोर्ट कर देते हैं, तो यहां पर जो सरकार थी पार्टी ए की, वो सरकार गिर जाती है। क्यों गिर जाती है सरकार? Because जो पार्टी ए थी वो मेजॉरिटी प्रूफ नहीं कर पाई। तो ऐसी कंडीशन के अंदर हम बात कर रहे हैं और लास्ट में प्रेसिडेंट जो है वो प्रेसिडेंट बेसिकली करते हैं कि इस पार्टी को फिर सत्ता से हटा देते हैं। तो ये पॉइंट याद रखिएगा कि नो कॉन्फिडेंस मोशन काफी इंपॉर्टेंट होता है और कई बार इसका यूज भी किया गया है। ओके, क्लियर है? I hope आपको चीजें समझ में आ रही होगी। अब पार्लियामेंट का काम होता क्या है? देखिए, पार्लियामेंट का काम होता है देश के अंदर नए कानूनों को लेकर आना, बिल्स को पास करना। अब ये बिल को पास करने की प्रोसीजर क्या होता है, इस प्रोसीजर को हम समझ लेते हैं क्योंकि ये प्रोसेस ही सबसे इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं होता है कि अगर किसी पार्टी की सरकार बन गई है या जो दल सत्ता में, तो वो किसी भी तरह के कानून को लेकर आ सकता है, उसकी मर्जी से कोई भी बिल पास हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है। बिल दोनों हाउसेस के अंदर जाता है, लोकसभा के अंदर भी जाता है, राज्यसभा के अंदर भी जाता है, और दोनों ही हाउसेस के अंदर उस बिल का पास होना जरूरी होता है। पर सवाल सबसे पहले यह आता है कि ये बिल होता क्या है। देखिए, बिल का अगर सीधे सीधे शब्दों में बात की जाए, देश के अंदर अगर किसी नए पॉलिसी को, किसी कानून को लागू करना है तो उसे लागू करने के लिए जिस ड्राफ्ट में उसे तैयार किया जा रहा है, जिस सांचे में उसे तैयार किया जा रहा है, जिसके अंदर वो सारी पॉलिसी लिखी है, सारे पॉइंट्स लिखे हुए हैं कि इसमें क्या होगा क्या नहीं होगा, उसी पूरे ढांचे को, उसी पूरे ड्राफ्ट को बेसिकली बिल के नाम से जाना जाता है। बट एक पॉइंट यहां पर याद रखिएगा, किसी भी बिल को जब तक संसद के पटल पे ना रखा जाए उसे बिल नहीं कहा जा सकता, उसे कहा जाता है उससे पहले ड्राफ्ट। मतलब सबसे पहले ड्राफ्ट तैयार किया जाता है, इस ड्राफ्ट के अंदर सारे पॉइंट्स लिखे होते हैं कि इस पॉलिसी में क्या-क्या चीजें होगी, कौन-कौन से पॉइंट्स इसमें होने वाले हैं। और जैसे ही उस ड्राफ्ट को संसद के किसी भी पटल पर रख दिया जाता है, पार्लियामेंट के अंदर किसी भी हाउस में उसे रखा जाता है, उस समय पर उसे कहा जाता है बिल। ये छोटा सा पॉइंट है बट ये याद रखिएगा क्योंकि आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट है। अब एग्जाम्पल के तौर पर अगर हम बात करें कि हमारे एजुकेशन का कोई बिल था, हमारा जो एजुकेशन पॉलिसी है उसको लेकर हमारा एक बिल था। अब वो बिल पास कैसे होगा? सबसे पहले वो होगा ड्राफ्ट के फॉर्म में। ड्राफ्ट के फॉर्म में उसमें लिखा होगा कि क्या पॉइंट्स उसमें होने चाहिए, एजुकेशन पॉलिसी में ये वाली चीज होगी, ये पॉइंट्स होंगे, इस चीज को हटाया जाएगा, ये नई चीज लाई जाएगी। अब ऐसा नहीं होता कि ड्राफ्ट बना लिया सरकार ने तो अब कल से ही वो चीज लागू हो जाएगी, नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता है। हमारे देश में पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है। पार्लियामेंट्री फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट की सबसे बड़ी खूबसूरती यही होती है कि जो सत्ता के अंदर है उसे भी जो भी पॉलिसी लागू करनी है उसे पास करवाना होगा दोनों ही हाउसेस से। इसलिए कोई भी अगर बिल है उसे दोनों हाउस से पास होना जरूरी है। अब क्या होता है, मान लीजिए मैं पहले हाउस की बात करूं कि कोई बिल सबसे पहले लोकसभा के अंदर गया, लोकसभा में इस बिल पे होगी वोटिंग, लोकसभा के मेंबर्स वोट करेंगे। अलग अलग बिल के लिए अलग अलग तरह की वोटिंग्स होती है। वोटिंग का बेसिकली मतलब ये होता है कि किस पार्टी के पास मेजोरिटी है, मतलब अगर ज्यादा वोट पड़ गए, मान लीजिए एग्जांपल की बात करें कि कोई बिल था एजुकेशन का, लोकसभा में हंड्रेड लोग थे, हंड्रेड में से साठ चाहते हैं कि हाँ ये बिल पास हो जाए, फोर्टी चाहते हैं कि बिल पास ना हो, तो ऑब्वियसली बिल पास हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? Because majority of the people ये चाहते हैं कि बिल पास हो जाए। तो इसी तरह की वोटिंग्स की जाती है दोनों हाउस के अंदर। तो मान लीजिए पहले हाउस में वोटिंग हुई और ये बिल पास हो गया, उसके बाद ये बिल जाता है दूसरे हाउस में। दूसरा हाउस हमारा राज्यसभा है, राज्यसभा में वोटिंग होगी और ये बिल राज्यसभा से भी पास हो गया। उसके बाद जाता है हमारे देश के राष्ट्रपति जी के पास। राष्ट्रपति जी जब इस पे सिग्नेचर करते हैं, जब इस पे सिग्नेचर कर देते हैं, उसी के बाद ये बिल क्या बनता है, एक्ट बनता है, कानून बनता है और देश भर में लागू हो जाता है। याद रखिएगा ये पूरी प्रोसेस होती है। अब ये कंफ्यूजन में मत आइएगा कि सर क्या सबसे पहले कोई भी बिल लोकसभा में ही जाएगा या कोई भी बिल सबसे पहले राज्यसभा में ही जाएगा, ये डिपेंड करता है बिल्स पे। जैसे ऑर्डिनरी बिल के बारे में आगे हम पढ़ेंगे, ऑर्डिनरी बिल को किसी भी हाउस में प्रेजेंट किया जा सकता है, पर मनी बिल जो है, अगर मनी से रिलेटेड मैटर से कोई भी बिल है, टैक्सेशन हो गया, रेवेन्यू हो गया, रेवेन्यू बढ़ाना है, टैक्स कोई नया लेकर आना है, उससे रिलेटेड अगर कोई बिल है जिसे हम मनी बिल के नाम से जानते हैं, तो सबसे पहले सिर्फ और सिर्फ लोकसभा के अंदर ही प्रेजेंट किया जा सकता है। तो ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स हैं जो कि जानना जरूरी है और आगे हम इस लेक्चर में जानेंगे। और उसके बाद जब ये पूरी प्रोसेस हो जाती है तो ये कानून पूरे देश में लागू कर दिया जाता है। तो ये एक पूरा प्रोसेस होता है। अब बिल्स कितने तरह के होते हैं वो जानना जरूरी है। बिल क्या होता है ये मैं आपको बता चुका हूं। अब बिल पर्टिकुलरली दो तरह के होते हैं। एक होते हैं पब्लिक बिल। पब्लिक बिल वो सारे बिल्स होते हैं जो कि किसी भी मिनिस्टर के द्वारा इंट्रोड्यूस किए जाते हैं। मिनिस्टर के बारे में मैंने आपको बताया है, अगर आप भूल गए तो मैं एक बार फिर से आपको समझा लेता हूं कि पार्लियामेंट के अंदर जितने भी लोग आते हैं, जितने भी लोग इलेक्ट होकर आते हैं, वो होते हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। ये सारे के सारे मिनिस्टर्स नहीं होते। इस कंफ्यूजन में मत रहिएगा कि पार्लियामेंट के अंदर जो भी चुन के चला गया वो मिनिस्टर बन गया। नहीं, वो मिनिस्टर नहीं होते हैं, वो होते हैं मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। वो सारे लोग जो कि काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के अंदर होते हैं, इसलिए तो इसका क्या नाम होता है, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स। जो भी लोग, जितने भी लोग इस काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स के अंदर है, सिर्फ उन्हें ही मिनिस्टर कहा जाता है। जैसे डिफेंस मिनिस्टर हमारे हैं, आगे हम बात करें फाइनेंस मिनिस्टर हैं हमारे, रेलवे मिनिस्टर हैं, सिर्फ यही लोग मिनिस्टर्स होते हैं, बाकी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं। और कई बार अपोजिशन पार्टी के जो मेंबर्स होते हैं उनके बारे में भी कई बार ये कहा गया है और एक क्वेश्चन भी पूछा गया है कि क्या वो मिनिस्टर्स होते हैं, क्या मिनिस्टर सारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट होते हैं। तो याद रखिएगा सारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट मिनिस्टर नहीं होते हैं। तो ये जो बिल्स होते हैं पब्लिक बिल, ये सिर्फ और सिर्फ कोई मिनिस्टर ही इंट्रोड्यूस कर सकता है। मतलब लोकसभा में लेकर आना है, राज्यसभा में लेकर आना है तो कोई मिनिस्टर ही लेकर आ सकता है। इसके अलावा सात दिन पहले नोटिस दिया जाता है, सात दिन पहले नोटिस देना होता है कि इस बिल को लाया जा रहा है। उसी तरीके से दूसरे बिल होते हैं, इन्हें प्राइवेट बिल कहा जाता है। मिनिस्टर्स के अलावा दूसरे लोग इस बिल को प्रेजेंट करते हैं, इस तरह के बिल को प्राइवेट बिल कहा जाता है।
Introduce by any member of the parliament, कोई भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, कोई भी एमपी इसे इंट्रोड्यूस कर सकता है और एक महीने पहले यहाँ पर नोटिस देना होगा उनको कि इस तरह का बिल वो लाने वाले हैं। जनरली क्या होता है, बिल कौन सा पास होता है, जनरली बिल जो है वो पब्लिक बिल ही पास होते हैं। जनरली मैं बोल रहा हूँ, मतलब 95% केस में तो यही होता है कि जब पब्लिक से जो बिल है हमारा वो पास हो जाता है। क्यों पास हो जाता है? बिकॉज सत्तारूढ़ दल के लोग इसको लेकर आ रहे हैं, तो ऑब्वियसली फिर ये पास तो होगा ही सही। तो ये याद रखिएगा। बट हम कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से बात कर रहे हैं तो सारी चीजों को जानना यहाँ पर जरूरी है। अब सबसे पहले हमारे यहाँ पर जो बिल्स होते हैं वो तीन तरह के होते हैं। पहला हमारा है ऑर्डिनरी बिल, ऑर्डिनरी नाम से क्लियर हो रहा है, सामान्य बिल होता है। दूसरा होता है मनी बिल, काफी इंपॉर्टेंट आर्टिकल 110, 109 दोनों के बारे में मैं बताऊंगा क्योंकि दोनों ही मनी बिल के बारे में बात करते हैं। तीसरा होता है finance bill. Finance bill article 117 के अंदर आता है। ये आपके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चंस काफी कम पूछे जाते हैं, बट स्टिल हम इसको समझेंगे कि यह है क्या। सबसे पहले हम बात करते हैं ऑर्डिनरी बिल की। ऑर्डिनरी बिल आर्टिकल 107, 108 दोनों के अंदर ऑर्डिनरी बिल सामान्य विधेयक इसे कहा जाता है। मैं हिंदी में भी लिख देता हूं ताकि जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं उन्हें इशू ना आए। इसे सामान्य विधेयक के नाम से भी जाना जाता है। क्लियर है? मनी बिल जो है उसे साधारण विधेयक, सामान्य विधेयक नहीं कहा जाएगा, उसे धन विधेयक कहा जाता है। तो ये याद रखिएगा, हिंदी में हो या इंग्लिश में हो, हमारा जो मोटिव है वो होना चाहिए एग्जामिनेशन को क्रैक करना। अब जो ऑर्डिनरी बिल है, नाम से क्लियर हो रहा है ऑर्डिनरी बिल। देखिए ऑर्डिनरी बिल को याद करने का सिर्फ एक सिंपल सा तरीका है, समझने का एक तरीका है। वो सारे मैटर्स जो मनी से अलग हैं, जो पैसों से अलग हैं, वो सारे के सारे ऑर्डिनरी बिल के अंदर आते हैं। मतलब एग्जामिनेशन एग्जाम्पल की बात की जाए, एजुकेशन के रिलेटेड कोई मुद्दा है, मेडिकल से रिलेटेड कोई मुद्दा है, डिफेंस से रिलेटेड कोई मुद्दा है, ये सारे के सारे इन मुद्दों से रिलेटेड अगर किसी बिल को लेकर आना है तो वो किस बिल के अंदर आएगा? वो ऑर्डिनरी बिल के अंदर आता है। मतलब सीधी सी बात याद रखना है, concern with matters other than financial matters. Financial matters को हटा के जितने भी अदर मैटर्स हैं, अगर उनको लेकर कोई बिल आता है हमारे पार्लियामेंट के अंदर तो उस बिल को कहा जाता है ऑर्डिनरी बिल, सामान्य विधेयक। जैसे एग्जांपल की बात की जाए तो national commission for homeopathy bill 2021। अब देखिए इसमें कहीं भी मनी फाइनेंस की बात नहीं की गई, ये नेशनल कमीशन फॉर होम्योथेरेपी को लेकर एक बिल है। इसके अलावा द सेंट्रल यूनिवर्सिटीज बिल 2021, ये एजुकेशन से रिलेटेड बिल है। यहां पर भी देखिए मनी की बात नहीं की गई है। तो ऐसे सारे बिल जिसमें फाइनेंस के अलावा, मनी के अलावा किसी दूसरे मैटर की बात की जाती है, उन सारे बिल्स को कहा जाता है ऑर्डिनरी बिल। अब ऑर्डिनरी बिल को लेकर जिस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो कुछ इस तरीके के होते हैं कि ऑर्डिनरी बिल को कहां प्रेजेंट किया जा सकता है, मतलब लोकसभा में प्रेजेंट करना पड़ेगा या राज्यसभा में प्रेजेंट करना पड़ेगा या कहीं भी किया जा सकता है। ऑर्डिनरी बिल को प्रेजेंट कौन करता है, क्या कि सिर्फ एक मिनिस्टर ही कर सकता है या कोई भी हमारा जो प्राइवेट मेंबर्स है वो भी कर सकते हैं, या अदर जो हमारे मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो भी कर सकते हैं। इसीलिए इस बिल को भी जानना डिटेल में बहुत जरूरी है। कि सबसे पहली बात, इसे कहीं भी प्रेजेंट किया जा सकता है, आइदर लोकसभा और राज्यसभा, आपकी मर्जी है।
आप कहीं भी इसे प्रेजेंट कर सकते हैं। ऐसा कोई फिक्स टाइम या फिक्स ये नहीं दे के रखा है कि सिर्फ इसे लोकसभा के अंदर प्रेजेंट किया जा सकता है या राज्यसभा में ही प्रेजेंट किया जा सकता है। आप इस पॉइंट को याद रखिएगा, ऑर्डिनरी बिल को कहीं पर भी प्रेजेंट किया जा सकता है, चाहे तो आप लोकसभा में प्रेजेंट कर दें या राज्यसभा में, पहली बार कहीं भी इसे प्रेजेंट किया जा सकता है। पर एक कंडीशन होगी, दोनों हाउसेस से इस बिल का पास होना जरूरी होता है। ओके, क्योंकि दोनों हाउसेस के पास बराबर पावर है ऑर्डिनरी बिल को लेकर। इसके बाद ordinary bill can be introduced by any minister और प्राइवेट मेंबर। सीधी सी बात है, कोई भी कर सकता है, चाहे वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हो चाहे वो मिनिस्टर हो, कोई भी इस बिल को प्रेजेंट कर सकता है। ऐसा जरूरी नहीं है कि सिर्फ मिनिस्टर्स ही प्रेजेंट करेंगे, कोई भी मेंबर ऑफ पार्लियामेंट, चाहे वो फिर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी का हो, वो इस बिल को प्रेजेंट कर सकता है। प्रेसिडेंट का रिकमेंडेशन इसमें जरूरी नहीं होता है। जैसे मनी बिल के लिए प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन लेनी पड़ती है कि क्या इस बिल को प्रेजेंट किया जा सकता है, बट ऑर्डिनरी बिल के लिए प्रेसिडेंट का रिकमेंडेशन लेना जरूरी नहीं है। नोट कर लीजिए, क्वेश्चन पूछा गया है कि क्या ऑर्डिनरी बिल के लिए प्रेसिडेंट का रिकमेंडेशन लेना जरूरी होता है? बिल्कुल भी नहीं। ऑर्डिनरी बिल के लिए प्रेसिडेंट का रिकमेंडेशन लेना जरूरी नहीं है। और अब अगर ऑर्डिनरी बिल दोनों हाउसेस के अंदर जाता है तो कौन सी मेजॉरिटी से पास होता है? तो ये पास होता है सिंपल मेजॉरिटी से। अब आपके दिमाग में सवाल आ रहा होगा कि सर सिंपल मेजॉरिटी होती क्या है? चिंता मत कीजिए, आज इसी लेक्चर के अंदर आगे हम तीनों मेजॉरिटीज के बारे में भी जानेंगे। सिंपल मेजॉरिटी जानेंगे, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी, इफेक्टिव मेजॉरिटी और साथ ही साथ जो स्पेशल मेजॉरिटी है उसके बारे में भी हम बात करेंगे। ओके, अभी आपको ये याद रखना है कि जो हमारा ऑर्डिनरी बिल है, जहां पर मनी के अलावा अदर मैटर्स को पास करवाया जाता है, जिस बिल के थ्रू लेकर आया जाता है, उस बिल को कहा जाता है ऑर्डिनरी बिल। और इसके लाने के लिए किसी भी स्पेसिफिक हाउस का नाम दिया नहीं गया है कि लोकसभा में ही लाएंगे या राज्यसभा में ही लाएंगे। दूसरी चीज, प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन की जरूरत नहीं है। तीसरी बात, कोई भी मिनिस्टर या मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इसको प्रेजेंट कर सकता है। और चौथी और काफी इंपॉर्टेंट बात, इसे सिंपल मेजोरिटी से पास करवाना होता है, कोई स्पेशल मेजोरिटी की जरूरत नहीं पड़ती, ना ही इफेक्टिव ना ही एब्सोल्यूट मेजोरिटी की जरूरत पड़ती है, सिंपल मेजोरिटी से इस बिल को पास करवाना होता है। तो ये था हमारा ऑर्डिनरी बिल। अब ऑर्डिनरी बिल के प्रोसेस को एक बार देख लेते हैं ताकि आपको पूरी क्लैरिटी हो जाए। देखिए, मान लीजिए कोई ऑर्डिनरी बिल है जो कि एजुकेशन से रिलेटेड है, सबसे पहले वो लोकसभा के अंदर जाता है। लोकसभा के अंदर पहले हाउस में वो सिंपल मेजोरिटी से पास हो जाता है। देखिए, सबसे पहली बात, जरूरी नहीं है ऑर्डिनरी बिल है कि लोकसभा में ही पहले जाएगा, राज्यसभा के अंदर ही पहले जाएगा, किसी भी हाउस में जा सकता है, पर हम ये मान लेते हैं इस कंडीशन में कि बिल लोकसभा के अंदर गया था, पहले हाउस से पास हो गया। दूसरे हाउस में जब वो जाता है, दूसरा हाउस हम यहाँ पर राज्यसभा को लेते हैं। अब दूसरे हाउस के पास क्या-क्या पावर्स हैं, देखिए अगर बात की जाए कैन बी अमेंडेड। मान लीजिए दूसरा हाउस यहाँ पर राज्यसभा है, तो राज्यसभा क्या कर सकता है, बिल को अमेंड कर सकता है। अमेंड का मतलब होता है कि मान लीजिए इस बिल के अंदर 10 पॉइंट्स हैं, 10 पॉइंट्स में से 2 पॉइंट्स ऐसे हैं जो कि थोड़े से अलग हैं, जो राज्यसभा को लगता है कि नहीं इन पॉइंट्स को नहीं लेकर आना चाहिए, इन पॉइंट्स को लागू नहीं करना चाहिए, इन पॉइंट्स के साथ इस बिल को लागू नहीं कर सकते। बाकी जो अदर 8 पॉइंट्स है वो पॉइंट्स काफी सही हैं, उन्हें लागू किया जा सकता है। तो बिल को अमेंड करने की रिक्वेस्ट दे सकता है या बिल को अमेंड कर सकता है। अगर बिल अमेंड होगा, ध्यान से सुनिएगा, तो वापस वो किसके पास जाएगा, लोकसभा के पास।
अमेंड के साथ या अमेंडमेंट के साथ उस बिल को लोकसभा से पास होना जरूरी होता है। ऐसा नहीं हो सकता कि राज्यसभा ने अमेंड कर दिया और खुद से पास कर दिया अमेंड करके और फिर वो किसके पास चला गया, हमारे देश के प्रेसिडेंट के पास। नहीं, बिल को अमेंड कराए तो फिर वो लोकसभा के पास जाएगा, वहां से उसको फिर से पास होना जरूरी है। दूसरा, रिजेक्ट भी किया जा सकता है बिल को कि भले ही यहां पर लोकसभा ने पास कर दिया बट राज्यसभा ने वोटिंग करी और रिजेक्ट कर दिया बिल को कि नहीं, इस बिल को पास नहीं करना चाहिए, ये पावर यहां पर रहता है। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखिएगा, राज्यसभा को लेकर ही है कि राज्यसभा किसी भी ऑर्डिनरी बिल को अपने पास मैक्सिमम छह महीने के लिए रख सकता है। जी हां, राज्यसभा किसी भी ऑर्डिनरी बिल को अपने पास मैक्सिमम छह महीने के लिए रख सकता है। अब छह महीने के बाद क्या होगा, क्या बिल ऑटोमेटिकली पास हो जाएगा? नहीं, यहां पर एक प्रोसेस किया जाता है, उसे कहा जाता है जॉइंट सिटिंग। आर्टिकल 108 जॉइंट सिटिंग के बारे में बात करता है, अभी आगे हम जिसके बारे में पढ़ने वाले हैं। तो याद रखिएगा, यहां पर एक पॉइंट याद रखिएगा कि ऑर्डिनरी बिल जो है वो राज्यसभा के पास मैक्सिमम कितने टाइम तक रह सकता है, छह महीने तक। मतलब छह महीने तक राज्यसभा ने उस पर कोई जवाब नहीं दिया, ना तो एक्सेप्ट कर रही है, ना रिजेक्ट कर रही है, ना अमेंड कर रही है, छह महीने तक अपने पास रखा हुआ है। मान लीजिए उसके बाद सिंपल मेजोरिटी से वोटिंग होती है और राज्यसभा से बिल पास हो जाता है, फिर किसके पास जाता है, हमारे प्रेसिडेंट के पास जाता है। अब प्रेसिडेंट ऑर्डिनरी बिल के ऊपर साइन करने के लिए बाउंड तो है नहीं कि आ गया है तो सिग्नेचर करना ही पड़ेगा, उनके पास भी पावर होता है, या तो वो रिटर्न कर सकते हैं रिकंसिडरेशन के लिए। इसका मतलब ये होता है कि ऑर्डिनरी बिल दोनों हाउसेस से पास हो गया था, प्रेसिडेंट के पास आया, प्रेसिडेंट ने बिल को पढ़ा, बिल में वही दस पॉइंट्स थे, दस में से एक पॉइंट प्रेसिडेंट को लगा कि नहीं ये पॉइंट लागू नहीं होना चाहिए, इस पॉइंट को चेंज करना चाहिए। प्रेसिडेंट वापस से बिल को भेज देते हैं रिकंसिडरेशन के लिए कि अब इस बिल को वापस एक बार रिकंसिडरेशन करो, ये जो कुछ पॉइंट्स है ये ठीक नहीं है। ये भी किया जा सकता है, या तो वो एक्सेप्ट भी कर सकते हैं, मतलब सिग्नेचर कर देंगे, अपना एसेंट दे देंगे, या रिजेक्ट भी कर सकते हैं, प्रेसिडेंट के पास से पावर होते हैं। पर एक पॉइंट याद रखिएगा, अगर प्रेसिडेंट ने रिकंसिडरेशन के लिए भेजा ऑर्डिनरी बिल को और दूसरी बार भी वो बिल चाहे प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशंस के साथ कि जो पॉइंट्स प्रेसिडेंट ने बोले थे उन पॉइंट्स के साथ या उन पॉइंट्स के बिना भी अगर दोनों हाउसेस से वो बिल पास हो गया तो उसके बाद प्रेसिडेंट को उस बिल पर सिग्नेचर करना पड़ेगा, है ना, वो बाउंड हो जाएंगे, बाध्य हो जाएंगे बिल पे सिग्नेचर करने के लिए। और जब बिल पे सिग्नेचर कर दिया जाएगा तो उसके बाद बिल क्या बन जाएगा, एक्ट बन जाएगा, कानून बन जाएगा। तो ये सिंपल सा प्रोसेस है ऑर्डिनरी बिल का, सामान्य विधेयक का। आगे बात करते हैं नेक्स्ट। अब नेक्स्ट से पहले हम देख लेते हैं, जैसे कि अभी हमने बात करी थी ज्वाइंट सिटिंग की, कि ज्वाइंट सिटिंग होती क्या है। देखिए हमारे संविधान का जो आर्टिकल 108 है, आर्टिकल याद रखिएगा, आर्टिकल 108 ज्वाइंट सिटिंग की बात करता है। नाम से क्लियर हो रहा है ज्वाइंट सिटिंग, मतलब राज्यसभा लोकसभा दोनों हाउसेस एक साथ मिलते हैं। अब हमेशा ज्वाइंट सिटिंग नहीं होती, कुछ स्पेशल कंडीशंस होती है, उन कंडीशंस के कारण ही ज्वाइंट सिटिंग बुलानी पड़ती है। मेजरली तीन कंडीशन से पहली क्या है, if the bill is rejected by the another house, मतलब एक हाउस से बिल पास हो गया है, दूसरे हाउस ने उस बिल को रिजेक्ट कर दिया है। पहली कंडीशन ये होती है। दूसरा हाउस डिसएग्रीड ऑन अमेंडमेंट्स, मतलब क्या हुआ, एक हाउस मान लीजिए लोकसभा से बिल पास हो गया और लोकसभा से बिल पास होने के बाद राज्यसभा के पास बिल गया था। राज्यसभा ने कुछ अमेंडमेंट्स के लिए कहा कि हाँ बाकी पॉइंट्स ठीक है, दस पॉइंट्स थे, दस में से आठ ठीक है, दो को आपको चेंज करना पड़ेगा, अमेंड करना पड़ेगा, और वो बिल अमेंडमेंट के लिए पास होने के लिए लोकसभा के पास भेज दिया। बस लोकसभा लोकसभा डिसएग्री है इन अमेंडमेंट्स को करने के लिए। तो अगर दूसरा हाउस इस अमेंडमेंट को करने के लिए डिसएग्री है, इस कंडीशन में भी ज्वाइंट सिटिंग बुलाई जाती है। और तीसरा, जैसा कि हमने बताया कि अगर छह महीने से ज्यादा हो गए, राज्यसभा के पास बिल है, छह महीने से ज्यादा हो गए हैं, ऐसी कंडीशन के अंदर ज्वाइंट सिटिंग बुलाई जाती है। बट याद रखिएगा, मनी बिल के लिए और कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल के लिए, इन दोनों बिल्स के लिए ज्वाइंट सिटिंग का प्रावधान नहीं है। नोट कर लीजिए, मनी बिल के लिए और कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल के लिए संविधान संशोधन विधेयक, जो कि काफी इंपॉर्टेंट होता है, अगर संविधान में ही संशोधन करना है उस विधेयक के लिए, उस विधेयक को पास करवाना, उस बिल को पास करवाना है, तो उसके लिए मनी बिल या ज्वाइंट, अगर मैं बात करूं कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल के लिए ज्वाइंट सिटिंग का प्रोविजन नहीं बना है। क्लियर है पॉइंट? ये पॉइंट याद रखिएगा। होती कैसे ज्वाइंट सिटिंग, कुछ पॉइंट्स याद रखिएगा। ज्वाइंट सिटिंग के लिए जो दोनों हाउसेस को समन करने का काम करते हैं, समन करना मतलब बुलाने का जो काम करते हैं वो कौन करते हैं? हमारे देश के प्रेसिडेंट, हिंदी में लिख देता हूं मैं, हमारे देश के राष्ट्रपति दोनों हाउस को क्या करते हैं? समन करते हैं, बुलाते हैं। याद रखिएगा, समन करने का काम हमारे देश के राष्ट्रपति करते हैं। उसके बाद जब दोनों हाउसेस आ जाते हैं, अब लोकसभा और राज्यसभा दोनों के ही प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स अलग अलग हैं। लोकसभा के प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं हमारे स्पीकर, जो कि अभी ओम बिरला जी, और राज्यसभा के प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं हमारे देश के उपराष्ट्रपति, जो कि राज्यसभा के चेयरमैन भी होते हैं। अब जब ज्वाइंट सिटिंग हुई है तो उस टाइम पर प्रिसाइडिंग ऑफिसर कौन होगा? ज्वाइंट सिटिंग के अंदर जो डेकोरम मेंटेन करने का काम है, मीटिंग्स को प्रॉपरली या संविधान के अकॉर्डिंग चलाने का काम है, वो कौन करेगा? रूल्स एंड रेगुलेशंस के साथ चलाने का काम कौन करता है? तो याद रखिएगा, ज्वाइंट सिटिंग के अंदर जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं वो हमेशा लोकसभा स्पीकर ही होते हैं। इसको नोट कर लीजिएगा। हालांकि जब मैं स्पीकर पढ़ा रहा था तो मैंने आपको इस चीज के बारे में डिटेल से बताया था। अब ज्वाइंट सिटिंग में किसी भी बिल को पास होने के लिए कोई स्पेशल मेजोरिटी की जरूरत नहीं पड़ती है। कोई भी बिल ज्वाइंट सिटिंग के अंदर सिंपल मेजोरिटी से भी पास किया जा सकता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनको याद रखिएगा, एग्जामिनेशंस में पूछे जा सकते हैं। अब इसके बाद हम एक दूसरे बिल की तरफ बढ़ते हैं जो काफी इंपॉर्टेंट है, जिसको लेकर बहुत बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं। वो है हमारा मनी बिल। आर्टिकल 110 मनी बिल की बात करता है। आर्टिकल 109 की अगर मैं बात करूं तो मनी बिल क्या है, किस तरीके का होगा, उसके बारे में पूरी चीजें इसमें बताई गई है। अब सबसे पहले बात की जाए कि नाम से क्लियर हो रहा है मनी बिल, धन विधेयक, मतलब ऐसा कोई भी बिल जिसमें मनी की बात की गई है, जैसे सरकार किसी नए रेवेन्यू को जनरेट करना चाह रही है, किसी नए टैक्स को लेकर आना चाह रही है, पुराने टैक्स को कम करने की बात की जा रही है, ठीक है, जैसे जीएसटी को इंट्रोड्यूस किया गया था। जीएसटी क्या एक नए तरह का टैक्स था, उस नए तरह के टैक्स को लाने के लिए, देश में लागू करने के लिए कौन सा बिल पास करवाना होगा? मनी बिल ही पास करवाना होगा। क्यों? क्योंकि जीएसटी मनी से रिलेटेड एक सब्जेक्ट था, वो एक टैक्स था। तो दैट्स वाई इस तरह के जितने भी बिल्स होते हैं जिनमें मनी के मुद्दे की बात की जाती है वो बिल होते हैं मनी बिल। जैसे एग्जांपल की मैंने बात भी लिखी कि किसी नए टैक्सेशन को बढ़ाना है, उसे इंपोजिशन करना है, अबॉलिशन करना है, खत्म करना है, मान लीजिए सर्विस टैक्स को हटाना है देश से, तो इस तरह के बिल को लेकर आना होगा। अल्ट्रेशन करना है कि पांच परसेंट टैक्स की जगह उस पांच परसेंट को आठ परसेंट कर देना है, तो भी इस बिल को लेकर आने की जरूरत यहां पर पड़ेगी। अब याद रखिएगा साथ ही साथ हमारा जो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है, आर्टिकल 266 की मैं बात कर रहा हूं, तब आर्टिकल वन होता है इसका, आगे हम बात करेंगे इसके बारे में। उससे अगर पैसा निकालना है उसके लिए भी मनी बिल की जरूरत यहां पर पड़ती है। मनी बिल क्या होता है? मनी बिल को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जिन्हें आपको याद रखना है, जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली बात, पहला पॉइंट, ये जो बिल है ये सिर्फ और सिर्फ लोकसभा के अंदर इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। लोकसभा के पास मनी बिल को लेकर ज्यादा पावर है और पहला पावर यहीं से शो हो जाता है कि मनी बिल को सिर्फ और सिर्फ लोकसभा के अंदर ही इंट्रोड्यूस किया जा सकता है। राज्यसभा के पास मनी बिल को लेकर काफी कम पावर है। दूसरी बात, मनी बिल को सिर्फ और सिर्फ एक मिनिस्टर इंट्रोड्यूस कर सकता है। दैट्स वाई एक बड़े बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं कि अगर कोई मनी बिल आया है तो ऑब्वियसली वो बिल पास हो ही जाएगा, बिकॉज किसी मिनिस्टर ने उसे इंट्रोड्यूस किया है। और लोकसभा के अंदर सरकार किसकी होती है? सरकार उसी पार्टी की होती है जो कि मेजॉरिटी के अंदर है, और मेजॉरिटी पार्टी से ही मिनिस्टर्स बनते हैं। तो जब किसी मिनिस्टर ने इस बिल को इंट्रोड्यूस किया है तो ये बिल रिजेक्ट हो ही कैसे सकता है लोकसभा के अंदर? तो ये बिल पास हो ही जाता है लोकसभा के अंदर। मनी बिल की यहां पर हम बात कर रहे हैं। तीसरी बात, इस बिल के लिए प्रेसिडेंट की रिकमेंडेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। Without president recommendation money bill को प्रेजेंट नहीं किया जा सकता है। ऑर्डिनरी बिल को प्रेजेंट किया जा सकता था, बट मनी बिल को विदाउट प्रेसिडेंट रिकमेंडेशन प्रेजेंट नहीं किया जा सकता है। लोकसभा के अंदर हमने देखा था कि पावर ज्यादा है, और लोकसभा के पास मनी बिल को लेकर एक सबसे बड़ा पावर यह है कि लोकसभा का स्पीकर ही डिसाइड करता है कि कोई बिल मनी बिल है या नहीं है। मतलब किसी भी तरह का अगर बिल है, वो बिल मनी रिलेटेड मैटर से है नहीं है, वो बिल फाइनेंशियल बिल तो नहीं है, वो बिल मनी बिल है या नहीं है, इसे डिसाइड करने का जो अंतिम अधिकार दे के रखा है वो लोकसभा स्पीकर को देकर रखा है। काफी इंपॉर्टेंट पावर होता है ये। देखिए, जब आप डिटेल के अंदर आप लोकसभा की प्रोसीडिंग्स को समझते हैं तो आपको समझ में आ जाता है कि कोई बिल मनी बिल है अगर, तो उसका पास होना कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो याद रखिएगा, ये डिसाइड कौन करेगा कि कोई बिल मनी बिल है या नहीं है, वो लोकसभा के स्पीकर ही डिसाइड करते हैं। लोकसभा में ही मनी बिल को प्रेजेंट किया जा सकता है, प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन जरूरी है और कोई मिनिस्टर ही इसे प्रेजेंट कर सकता है। अब एक बार इसके प्रोसेस को समझ लेते हैं। मान लीजिए मनी बिल था, किससे रिलेटेड है, यहां पर मैंने लिखा हुआ है, एक बार मैं फिर लिख देता हूं, टैक्सेशन से रिलेटेड एक नया टैक्स हमारे देश में इंपोज करना है, बिकॉज मनी बिल के अंदर इसी तरीके के मुद्दे आते हैं। अब ये बिल जाता है लोकसभा के अंदर, लोकसभा के अंदर ये बिल पास हो जाता है। अब सवाल उठता है कि मनी बिल के पास होने के लिए कौन सी मेजोरिटी की जरूरत पड़ती है, इसे नोट कर लीजिएगा।
मनी बिल के पास होने के लिए सिंपल मेजॉरिटी की जरूरत पड़ती है। क्लियर है, ये नोट कर लीजिएगा, मनी बिल सिंपल मेजॉरिटी से पास हो जाता है। अब राज्यसभा के पास क्या पावर है? राज्यसभा के पास सबसे पहली बात मनी बिल को लेके काफी कम पावर्स हैं। जैसे राज्यसभा ना तो इस बिल को अमेंड कर सकती है, मतलब ये अपने रिकमेंडेशंस नहीं दे सकती इस बिल को जो है कि आप इसको चेंज, रिकमेंडेशंस दे सकती है बट अमेंड नहीं कर सकती कि नहीं इस पॉइंट को हम चेंज कर ही रहे हैं, ये आपको चेंज करना ही पड़ेगा। और ना ही राज्यसभा मनी बिल को रिजेक्ट कर सकती है। नोट कर लीजिएगा, can be detain by the Rajya Sabha for maximum period of 14 days. ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। राज्यसभा मैक्सिमम इसे 14 दिन तक अपने पास रख सकती है। मनी बिल को लेकर राज्यसभा के पास एक ही पावर है कि राज्यसभा 14 दिनों तक मैक्सिमम इस बिल को रख सकती है। 14 दिन के बाद क्या होगा, राज्यसभा इस बिल को पास करे ना करे, ये बिल ऑटोमेटिकली पास हुआ मान लिया जाता है। याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि राज्यसभा मैक्सिमम 14 दिन तक मनी बिल को अपने पास रख सकती है। इसके बाद no provision of joint sitting, कोई भी ज्वाइंट सिटिंग का प्रावधान नहीं है मनी बिल को लेकर। अब जैसे ही मनी बिल पास हो जाएगा, इसके बाद मनी बिल जाता है प्रेसिडेंट के पास। देखिए प्रेसिडेंट के पास भी यहां पर मनी बिल को लेकर थोड़े से रिस्ट्रिक्शंस हो जाते हैं। पहला रिस्ट्रिक्शन क्या है, money bill can not be return for the reconsideration by the president. वापस से रिकंसिडर करने के लिए, जैसे ऑर्डिनरी बिल में हो रहा था कि पूरा बिल पास हो गया था, उसके बाद भी दो पॉइंट्स उनको ठीक नहीं लगे तो वापस से रिकंसिडरेशन के लिए आपने दोनों हाउसेस में पास होने के लिए उसे भेज दिया। मनी बिल के साथ आप ये नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? सीधा सा रीजन है, प्रेसिडेंट के रिकमेंडेशन से ही तो मनी बिल लाया जाता है, मतलब उन्होंने मनी बिल को देखा होगा। अब जब मनी बिल पास हो गया है तो वो रिटर्न कैसे कर सकते हैं कि इसके अंदर ये पॉइंट गलत है, क्योंकि आपके रिकमेंडेशन से ही वो चीज आई थी। दैट्स वाई याद रखिएगा, money bill can not be return for the reconsideration. Reconsideration के रिटर्न नहीं किया जा सकता। प्रेसिडेंट मनी बिल को रिजेक्ट कर सकते हैं, एक्सेप्ट कर सकते हैं, हाँ वो किया जा सकता है। या तो एक्सेप्ट कर देंगे, अपनी एसेंट विदहोल्ड कर देंगे। विदहोल्ड कर देंगे मतलब इनडायरेक्टली मतलब यही होता है कि वो मनी बिल को रिजेक्ट कर रहे हैं, तो ये किया जा सकता है। पर ध्यान से सुनिएगा, प्रेसिडेंट रिकंसिडरेशन के लिए मनी बिल को नहीं भेज, भेज सकते हैं, और जैसे ही सिग्नेचर हो जाएंगे वो बिल बन जाएगा एक्ट, मतलब कानून बन जाता है और पूरे देश में लागू हो जाएगा। तो ये मनी बिल को लेकर बात थी, ये दो बिल इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा फाइनेंस बिल एक होता है, आर्टिकल 117 बात करता है। देखिए जितने भी अदर फाइनेंशियल मैटर्स होते हैं जो कि मनी बिल के अंदर नहीं है, उनके ऊपर अगर कोई कानून बनाकर लेकर आना है तो वह फाइनेंस बिल के थ्रू ही लेकर आया जाता है। ये पॉइंट याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। अब हम बात करते हैं मेजॉरिटी की। किसी भी बिल के पास होने के लिए उस बिल को मेजॉरिटी के साथ हर हाउस में पास होना होता है। अब ये मेजॉरिटी भी अलग-अलग तरह की होती है। नॉर्मली ये नहीं होता है कि 100 लोग हैं तो, तो 50% प्लस 1 हो गया तो मेजॉरिटी मिल गई है तो बिल पास हो गया। ये मेजॉरिटी भी अलग-अलग होती है। मेजरली चार तरह की मेजॉरिटी हमारे संविधान में देकर रखी गई है। सिंपल मेजॉरिटी की बात की जाए, एब्सोल्यूट मेजॉरिटी, इफेक्टिव मेजॉरिटी और हमारी एक स्पेशल मेजॉरिटी जिनके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहली मेजॉरिटी होती है उसे कहा जाता है सिंपल मेजॉरिटी। सिंपल मेजॉरिटी का बेसिकली मतलब ये होता है कि जितने भी मेंबर्स हाउस के अंदर प्रेजेंट है और वोट कर रहे हैं उनका 50% प्लस वन। इसे नॉर्मली किस नाम से जाना जाता है? इसे वर्किंग मेजोरिटी के नाम से भी जाना जाता है और इसे फंक्शनल मेजोरिटी के नाम से भी जाना जाता है। चलिए इसे एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। सिंपल मेजोरिटी सिर्फ नाम से याद रखिएगा, बड़ी सिंपल है। जैसे मान लीजिए लोकसभा के अंदर टोटल मेंबर्स हैं यहां पर हंड्रेड। अब कोई बिल यहां पर आया था, ऑर्डिनरी बिल ही यहां पर आया है, हम सभी जानते हैं ऑर्डिनरी बिल सिंपल मेजोरिटी से पास होता है। ऑर्डिनरी बिल यहां पर आता है और जिस दिन बिल पास होना है या बिल पे वोटिंग होनी है उस दिन सौ में से अस्सी लोग ही लोकसभा के अंदर प्रेजेंट है। अस्सी का फिफ्टी परसेंट वन मतलब फोर्टी वन परसेंट लोग इस बिल के लिए हाँ बोल देते हैं, बिल को एक्सेप्ट कर लेते हैं, बिल को पास कर देते हैं, और बचे हुए थर्टी नाइन जो है वो बिल को रिजेक्ट कर देते हैं, बिल को पास नहीं करते हैं। इस कंडीशन में क्या होगा? ऑब्वियसली बिल पास हो जाएगा। अब देखिए सिंपल मेजोरिटी में यही होता है। सिंपल मेजोरिटी में इससे मतलब नहीं है कि टोटल नंबर ऑफ मेंबर्स कितने हैं हाउस के अंदर, इससे कोई मतलब नहीं है। इसमें सीधा मतलब होता है कि जितने मेंबर्स प्रेजेंट थे और जितनों ने वोट दिया उसका फिफ्टी परसेंट प्लस वन होना चाहिए। याद रखिएगा सिर्फ फिफ्टी परसेंट से भी काम नहीं चलता है। फिफ्टी परसेंट से काम कैसे चल सकता है? सौ का फिफ्टी परसेंट कैसा होता है? फिफ्टी हो जाएगा, तो अदर के पास भी तो फिफ्टी हो जाएगा। तो फिफ्टी परसेंट से काम नहीं चलता है, फिफ्टी परसेंट प्लस वन होना यहां पर बहुत ज्यादा जरूरी है। और सिंपल मेजोरिटी में यही होता है, सिर्फ ये याद रखिएगा जितने मेंबर्स प्रेजेंट है और वोट कर रहे हैं, कितने टोटल है उससे कोई भी मतलब यहां पर नहीं है, और इसे ही कहा जाता है सिंपल मेजॉरिटी। क्लियर हो रहा है? I hope आपको ये चीज समझ में आई होगी। अब सिंपल मेजॉरिटी में किस तरह के बिल्स पास किए जाते हैं, जैसे कि ordinary bill, money bill, finance bill. याद रखिएगा ये वाला पॉइंट काफी इंपॉर्टेंट है। इस तरह के बिल्स को अगर पास करना है तो सिंपल मेजोरिटी की जरूरत लगती है। इसके अलावा नो कॉन्फिडेंस मोशन पास करना है, एडजर्नमेंट मोशन पास करना है, सेंसर मोशन पास करना है, कॉन्फिडेंस मोशन पास करना है। इसके अलावा for the removal of the vice president majority required in Lok Sabha is the simple majority. To declare a financial emergency, देश में अगर फाइनेंशियल इमरजेंसी डिक्लेयर करना है उस समय पर भी जब वोटिंग होगी तो कौन सी मेजोरिटी चाहिए? सिंपल मेजोरिटी चाहिए। इसके अलावा to declare the state emergency president rule के लिए भी यहां पर सिंपल मेजोरिटी चाहिए। Election of speaker, deputy speaker of Lok Sabha and state legislature, इसमें भी सिंपल मेजोरिटी चाहिए। Constitution amendment bill under article 368 which needs to be rectify by states required only simple majority at the state legislature. तो ये कुछ पॉइंट्स है, याद रखिएगा, इसमें चाहिए होती है सिंपल मेजोरिटी। तो ये पहली टाइप ऑफ मेजोरिटी थी। दूसरी टाइप ऑफ मेजोरिटी यहां पर होती है, उससे पहले मेरा आप सभी से एक सवाल है, क्योंकि ये चीज मैं आपको बता चुका हूं प्रीवियस लेक्चर्स के अंदर। मेरा सवाल यह है कि अगर किसी नए स्टेट को हमारे देश में बनाना है तो उसके लिए बिल पास करना होगा, उस बिल को किस मेजोरिटी के साथ पास करना होगा? स्पेशल मेजोरिटी, स्पेशल मेजोरिटी या सिंपल मेजोरिटी या एब्सोल्यूट मेजोरिटी? कौन सी मेजोरिटी के साथ ऐसे बिल को पास करना होता है जिसमें किसी नए स्टेट के फॉर्मेशन की बात की गई है या किसी स्टेट के अल्ट्रेशन ऑफ बाउंड्रीज की बात की गई है? बताइएगा, कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। चलिए, दूसरी जो मेजोरिटी होती होती है एब्सोल्यूट मेजोरिटी। नाम से क्लियर हो जाना चाहिए, एब्सोल्यूट।
टोटल की बात की जा रही है। जैसे it refers to a majority of more than 50% of the total membership of the house. देखिए अब इसको हम थोड़ा सा एग्जांपल के थ्रू समझ लेते हैं। आज के टाइम पे हम देखते हैं कि हमारे लोकसभा के अंदर जो टोटल मेंबरशिप है वो कितनी है। लोकसभा की मैक्सिमम जो मेंबरशिप है वो कितनी है, टोटल मेंबरशिप 545 सीट से टोटल है, है ना। मैक्सिमम कितनी हो सकती है, 552 हो सकती है, बट अभी के टाइम पे जो टोटल कितनी है, अभी के टाइम पे जो डिसाइडेड है वो कितनी है, 545 है। अब कोई बिल आता है, उस बिल को पास करने के लिए मान लीजिए कि जिस दिन वो उस बिल को पास होना था 200 लोग ही आए हैं, ठीक है, 200 लोग ही आए हैं, और 200 में से क्या करते हैं, 150 लोग ये कहते हैं कि हाँ उस बिल को पास कर देना चाहिए, 50 कहते हैं कि नहीं नहीं बिल रिजेक्ट हो जाना चाहिए, बिल को पास नहीं करना है। अब देखिए यहां पर भले ही 200 का 50% प्लस से ज्यादा हो गया है, मतलब ये तो सिंपल मेजोरिटी वाली बात हो गई थी कि जितने मेंबर्स प्रेजेंट थे और वोट कर रहे थे उसका 50% वन, ये तो पूरा हो रहा है, बट एब्सोल्यूट मेजोरिटी में इससे कोई भी मतलब नहीं है। एब्सोल्यूट मेजोरिटी में होगा कि 545 सीट्स का 50% प्लस 1 जब तक हाँ नहीं बोलेंगे, जब तक इस बिल को पास नहीं करेंगे, बिल पास नहीं होगा। नाम से क्लियर है, एब्सोल्यूट मेजोरिटी, कोई फर्क नहीं पड़ता। टोटल नंबर ऑफ सीट्स जितनी भी है उस टोटल नंबर ऑफ सीट्स का 50% प्लस 1, इसे कहा जाता है एब्सोल्यूट मेजॉरिटी। देखिए इसको मैंने एग्जांपल को थोड़ा सा और सिंप्लीफाई यहां पर कर दिया है। दिस इंप्लाइज, uh, जैसे कि for example as the total membership of the Lok Sabha is 545 and absolute majority means 50% of 50% plus 1 of Lok Sabha, मतलब 545 का आप 50% प्लस 1 ले लीजिएगा जो कि 273 समथिंग होने वाला है, तो यही आपकी होगी एब्सोल्यूट मेजॉरिटी। याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है ये चीज। ओके, क्लियर है। नेक्स्ट पॉइंट की हम बात करते हैं। नेक्स्ट होता है इफेक्टिव मेजॉरिटी। देखिए इफेक्टिव मेजॉरिटी में कुछ भी नहीं है, जो वेकेंट सीट्स होती है, जो सीट्स खाली है, उन सीट्स को हटा दिया जाता है। सिर्फ मान लीजिए कि टोटल नंबर ऑफ सीट्स थी 500, 500 में से 40 सीट्स वेकेंट है, तो जो बची हुई सीट्स है 450, उसका 50% प्लस 1, ये होती है इफेक्टिव मेजोरिटी कि जो कि टोटल नंबर ऑफ सीट्स है उसमें से आप जो कि सीट्स वेकेंट है उन्हें हटा देते हैं और बची हुई सीट्स का 50% प्लस 1 की बात की जाती है। जैसे effective majority of the house means more than 50% of the effective sitting of the house. This implies that out of the total strength we we deducted the vacant seats, जो कि खाली सीट्स है उन्हें आप क्या कर देते हैं, माइनस कर देते हैं। तो इस तरीके से आपकी एक इफेक्टिव मेजोरिटी यहां पर आ जाती है। तो इसे कहा जाता है जनरली इफेक्टिव मेजोरिटी। क्लियर है, तीनों मेजोरिटी आपको समझ में आ गई होगी।
अब भारत सरकार के फंड्स की बात की जाए, देखिए फंड का मतलब क्या होता है। भारत सरकार के पास जितनी भी प्राप्तियां आती है, जितना भी पैसा आता है, सरकार जो खर्चा करती है, ऑब्वियसली वो मनी किसी ना किसी फंड के अंदर जमा होती है। संविधान के अकॉर्डिंग, हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग यहाँ पर कुछ फंड्स के बारे में दिया गया है। इनमें से दो फंड्स काफी इंपॉर्टेंट है। पहला है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया, जो कि आर्टिकल 266 सब आर्टिकल 1 में आता है। अब आप सब आर्टिकल को ध्यान मत रखिएगा, आर्टिकल 266 याद रखिएगा। और कंटिजेंसी फंड आर्टिकल 267 के अंदर आता है। याद रखिएगा, जिस तरीके से सेंट्रल के कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया होता है, वैसे ही राज्यों के भी कंसोलिडेटेड फंड होते हैं, जैसे स्टेट कंसोलिडेटेड फंड के नाम से जाना जाता है और स्टेट कंटिजेंसी फंड भी होता है। सबसे पहले हम बात करते हैं कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया की, जो कि आर्टिकल 266 के अंदर आता है। कंसोलिडेटेड फंड के अंदर जितने भी भारत सरकार के रेवेन्यूज हैं जो कि टैक्सेशन के थ्रू जनरेट हो रहे हैं, चाहे वो डायरेक्ट टैक्स हो या इनडायरेक्ट टैक्स हो, या इनकम टैक्स की हम बात करें, कस्टम्स की बात करें, एक्साइज ड्यूटीज की बात करें, लाइसेंस की बात करें, फीस से जो पैसा आ रहा है, वो सारा पैसा सरकार के पास जिस फंड में जमा होता है उसे कहा जाता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया। याद याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट है। भारत सरकार की संचित निधि, सरकार जितनी भी सैलरी दे रही है, जैसे प्रेसिडेंट की सैलरी दी जा रही है, राज्यसभा के चेयरमैन की सैलरी दी जा रही है, वो इन्हीं फंड्स के अंदर से देती है। तो सरकार के जो खर्चे होते हैं, देखिए यहां पर लिखा भी है, the government meets all its expenditures from this fund. सरकार अपने सारे खर्चे इसी फंड से पूरा करती है। इस फंड से पैसा निकालने के लिए पार्लियामेंट की परमिशन की जरूरत होती है। इन पॉइंट्स को नोट करते जाइएगा, क्योंकि पूछा जाता है कि क्या कंसोलिडेटेड फंड से पैसा निकालने के लिए पार्लियामेंट का अप्रूवल लगता है, तो जी हां, पार्लियामेंट का अप्रूवल यहां पर लगता है। के बाद हमारे देश के जो सीएजी हैं, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल, वो इस फंड को ऑडिट करते हैं। ध्यान से सुनिएगा, वही इस फंड को ऑडिट करते हैं और हर राज्य के पास इस तरह का एक फंड होता है। तो ये था कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया। ध्यान से सुनिएगा, जितने भी रेवेन्यूज हैं, जितनी भी प्राप्तियां हैं, आय है, वो इसी फंड के अंदर आती है। सीएजी जो है इस फंड को ऑडिट करते हैं। हर राज्य के पास भी ऐसा फंड होता है, आर्टिकल 266। और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट, इस फंड से पैसा निकालना है तो पार्लियामेंट का अप्रूवल लेना होता है। अब दूसरा एक फंड होता है पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया। देखिए ये फंड कुछ इस तरीके का होता है कि सरकार का पैसा नहीं होता है। जैसे कंसोलिडेटेड फंड में तो सारा पैसा सरकार का ही था, ये पैसा हमारा होता है। जैसे अगर एग्जाम्पल की बात की जाए, जॉब में रहने वाले जितने भी लोग होते हैं उनका एक पीएफ कटता है। पीएफ का क्या मतलब होता है? प्रोविडेंट फंड। अब वो जो प्रोविडेंट फंड है वो एक पैसा है, वो किसका है? वो आपका और मेरा पैसा है, वो सरकार का पैसा नहीं है। सरकार भी उस पीएफ के ऊपर ब्याज देती है और अपनी तरफ से कुछ पैसा उसमें मिलाती है। तो जो पीएफ आता है वो भी इस पब्लिक अकाउंट्स के अंदर ही आता है। अब याद रखिएगा, जैसे कि प्रोविडेंट फंड यहां पर लिखा हुआ है, पोस्टल इंश्योरेंस है जो कि आपने जमा करें सरकार के पास और आप किसी भी टाइम पे उस पैसे को निकाल सकते हैं। सरकार का पैसा नहीं होता, नाम से क्लियर हो रहा है, पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया, ये सरकार का पैसा नहीं होता है, ये आपका ही पैसा होता है, आप किसी भी टाइम पर निकाल सकते हैं। जैसे कि हमारा प्रोविडेंट फंड हो गया है, पोस्टल अकाउंट्स हो गए जिसमें हम पैसा जमा करवा रहे हैं, तो जिस अकाउंट में जमा करवाया जाता है, जिस फंड में जमा करवाया जाता है, उसे कहा जाता है पब्लिक अकाउंट्स ऑफ इंडिया।
यहां से पैसा निकालने के लिए परमिशन नहीं लगती है पार्लियामेंट की। क्यों? क्योंकि आपका और मेरा ही पैसा है। अगर मुझे अपना पीएफ निकालना है तो मुझे पार्लियामेंट से अप्रूवल नहीं लगेगा, वो अब मैं निकाल सकता हूं। तो ये पॉइंट याद रखिएगा। के बाद ये सारी चीजें, इसके बाद this money of public which government have, जैसा कि मैंने बता दिया है कि वो पैसा होता है जो पब्लिक का है और सरकार के पास है। No parliamentary approval required, parliament का कोई अप्रूवल यहां पर रिक्वायर्ड नहीं होता है। और सीएजी इस फंड को ऑडिट करते हैं, ये भी नोट कर लीजिएगा। और साथ ही साथ राज्यों के पास भी इस तरह का एक सिमिलर फंड होता है। इसके बाद काफी इंपॉर्टेंट फंड है, वो एक इमरजेंसी फंड, जिसे कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है संविधान के अकॉर्डिंग, इसे इमरजेंसी फंड भी कहते हैं। Article 267 contingency fund of India की बात करता है। देखिए, मान लीजिए कि देश में कोई ऐसी सिचुएशन आ गई है जो कि काफी इमरजेंसी की है, कोई नेचुरल कैलेमिटी आ गई है, भूकंप आ गया है, बाढ़ आ गई है, ऐसे टाइम पर तत्काल सहायता की जरूरत पड़ती है। आप वेट नहीं कर सकते कि पार्लियामेंट का अप्रूवल लेंगे, अप्रूवल के बाद जो है वो कंसोलिडेटेड फंड से पैसा निकाल के उस राज्य को दे, तत्काल राहत देने की जरूरत होती है। इसीलिए इस फंड को बनाया गया है, इसलिए इस फंड का नाम जो है वो इमरजेंसी फंड भी रखा गया है, बट संविधान के अकॉर्डिंग इसका नाम है कंटिजेंसी फंड। लिखा है यहां पर मैंने, नोट कर लीजिएगा, it is also called emergency fund of India. Parliament enacted the contingency fund of India in act 1950। 1950, 1950 में contingency fund of India act को यहां पर पास किया गया था। किस लिए होता है? डिजास्टर्स के टाइम पे ऐसे एक्सपेंडिचर जो कि अननेसेसरी तो मैं नहीं बोलूंगा, बट ऐसे एक्सपेंडिचर है जो कि अनफोर्सीन है, एकदम से आ गए, हमको पता नहीं है कि वो कैसे आ सकते हैं, कभी भी वो खर्चा आ सकता है। नाम से क्लियर हो रहा है ना, इमरजेंसी फंड, इमरजेंसी बताकर नहीं आती, इसीलिए इस फंड का नाम इमरजेंसी फंड रखा गया। देखिए 2005 तक इसमें 50 करोड़ रुपए ही होते थे, बट 2005 के बाद इस फंड को रेस करके 500 करोड़ रुपए कर दिया गया है। मतलब हर समय इस फंड में 500 करोड़ रुपए होते हैं। तो ये कंटिजेंसी फंड के बारे में याद रखिएगा। अब इस पैसे भी पैसा निकालने के लिए पार्लियामेंट के अप्रूवल की जरूरत नहीं पड़ती। क्यों पड़ेगी? किसी जगह पर बहुत इमरजेंसी है, अगर पार्लियामेंट के अप्रूवल की जरूरत पड़ेगी तो फिर कंटिजेंसी फंड रखने का मतलब ही नहीं है, फिर तो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया है ही सी। तो इसके लिए पार्लियामेंट के अप्रूवल की जरूरत नहीं पड़ती है। याद रखिएगा, the fund is held by the finance secretary. Finance secretary के अंडर ये फंड होता है, but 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 finance secretary किसके बिहाफ पे काम कर रहे होते हैं? प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के का बिहाफ पे काम कर रहे होते हैं, उनके निर्देश के ऊपर वो इस फंड को डायरेक्ट करते हैं। नोट कर लीजिएगा, ऐसा नहीं कि फाइनेंस सेक्रेटरी जो है वो अपनी मर्जी से पैसा दे देंगे, नहीं, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया की गाइडलाइंस के ऊपर, उनके बिहाफ के ऊपर वो इस फंड को होल्ड करते हैं। इस पॉइंट को नोट कर लीजिएगा। और हर राज्य के पास इस तरह का एक सिमिलर फंड होता है। तो ये कुछ पॉइंट्स थे। अब इसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, काफी इंपॉर्टेंट है। पार्लियामेंट के अंदर कुछ अलग-अलग तरह की प्रोसीडिंग्स चलती है, जिसमें 11 से लेके 12 बजे तक, मैंने आपको बता दिया था कि शुरुआत हो जाती है, 11 से लेके 12 बजे तक जो समय होता है उसे कहा जाता है क्वेश्चन ओवर। नाम से क्लियर होता है, इसमें क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। तीन तरह के क्वेश्चंस होते हैं। पहला होता है स्टार्ड क्वेश्चन, दूसरा होता है अनस्टार्ड क्वेश्चन, तीसरा होता है शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन। देखिए हर क्वेश्चन के लिए कुछ इंपॉर्टेंट चीजें दे के रखी है और इन्हें जानना जरूरी भी है क्योंकि बहुत सारे एग्जामिनेशंस के अंदर ये चीज पूछी गई है। जैसे starred question, these are distinguish by an asterisk. इसका मतलब है कि इस पे अलग से स्टार बनाया जाता है, अलग होते हैं क्वेश्चंस, नाम से क्लियर हो रहा है, star questions. It requires an oral answer, इन्हें सिर्फ ओरली आपको आंसर करना होता है, ऐसा नहीं कि जिससे पूछा गया वो रिटर्न में इसका आंसर दे रहा है, ओरली इसे आंसर करना होता है। Supplementary questions can follow, supplementary questions पूछे जा सकते हैं। सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस का मतलब होता है कि जैसे एग्जांपल की बात की जाए, आपने मुझसे पूछा कि सर आपका नाम क्या है, मैंने कहा मेरा नाम प्रथमेश है। अब सप्लीमेंट्री आप क्वेश्चन मुझसे पूछ सकते हैं कि प्रथमेश का मतलब क्या होता है, तो इस तरीके से सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। The list of the these questions is printed in green colour. जो आप जानते होंगे कि जब भी इस तरह के क्वेश्चंस को या कुछ क्वेश्चंस अगर पार्लियामेंट में पूछे जाते हैं तो एक पूरी लिस्ट दी जाती है, पूरा डॉक्यूमेंट दिया जाता है, कागज दिए जाते हैं। तो ये जो क्वेश्चंस होते हैं ये ग्रीन कलर के अंदर प्रिंट होकर आते हैं उन डॉक्यूमेंट्स के अंदर, नोट कर लीजिएगा। इसके बाद अनस्टार क्वेश्चन में सीधी बात है, रिटर्न आंसर इसमें रिक्वायर्ड होता है, सप्लीमेंट्री क्वेश्चंस फॉलो नहीं किए जा सकते हैं और ये क्वेश्चंस व्हाइट कलर में लिखे होते हैं। उसी तरह शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन, नाम से क्लियर हो रहा है, शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन क्या होते हैं, ये बहुत ही पब्लिक इंपॉर्टेंस के मैटर होते हैं, अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस के मैटर होते हैं और इस पे कंसिडर करने के लिए कुछ पॉइंट्स याद रखिएगा। पहला, it is asked by given a notice less than ten days, दस दिन से कम का नोटिस देना होता है इस तरह के क्वेश्चंस को पूछने के लिए। इसके अलावा ओरली इसे आंसर किया जा सकता है और लाइट पिंक कलर के अंदर ये प्रिंट होते हैं। इसके बाद एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रैक्टिस जिसे जीरो आवर के नाम से जाना जाता है, ये इंडियन पार्लियामेंट ने ही इनोवेट की है, 1962 के अंदर इसे इनोवेट कर दिया गया था। Zero hour is an Indian parliament innovation of discussion in the parliament which of urgent public importance. काफी अर्जेंट पब्लिक इंपॉर्टेंस के मैटर्स होते हैं, उनके ऊपर डिस्कस करने के लिए ये एक पूरा टाइम रखा गया है, इस टाइम के अंदर ये मैटर्स को डिस्कस किया जा सकता है। इन मैटर को डिस्कस करने के लिए 10 दिन का नोटिस नहीं देना पड़ता है। यहां पर देखा था हमने शॉर्ट नोटिस क्वेश्चन के अंदर 10 दिन का नोटिस देना पड़ता था या 10 दिन के अंदर पूछे जाने थे लेस देन 10 डेज के अंदर, बट यहां पर ऐसा कोई नोटिस देना नहीं पड़ता है। Zero hour is not specified in any rule book, किसी भी रूल बुक में जीरो आवर स्पेसिफाई नहीं है। The difference between the zero hour and question hour is the ministers are not bound to reply in zero hour. काफी इंपॉर्टेंट है। जीरो आवर में अगर कोई क्वेश्चन पूछा गया है तो कोई भी मिनिस्टर इस क्वेश्चन का आंसर करने के लिए बाउंड नहीं है, बाध्य नहीं है कि उन्हें रिप्लाई करना ही पड़ेगा कि क्वेश्चन पूछ लिया है तो अब जवाब देना ही पड़ेगा, बाउंड नहीं होते हैं। इसके अलावा एक लास्ट पॉइंट याद रखिएगा कि पार्लियामेंट की लैंग्वेज क्या होती है। तो पार्लियामेंट की लैंग्वेज हिंदी और इंग्लिश दोनों ही है। हालांकि जब संविधान बन के देश में लागू हो गया था 1950 की यहां पर बात करेंगे, उस समय पर यह कहा गया था कि आने वाले 15 साल के अंदर।
जो इंग्लिश लैंग्वेज है उसका प्रयोग खत्म कर दिया जाएगा, मतलब 1965 तक इसका प्रयोग खत्म कर दिया जाएगा, बट स्टिल इस लैंग्वेज की परमिशन दे दी गई है, इसे यूज किया जाता है। और ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट 1963 के अंदर आया था और पार्लियामेंट जो है इस लैंग्वेज को, इंग्लिश को यूज करने देती है, एक्सटेंड कर दिया। ऐसा नहीं कि अभी इंग्लिश यूज नहीं की जाती है, इंग्लिश यूज की जाती है, हिंदी और इंग्लिश दोनों ही यूज की जाती है। और कोई मेंबर अगर किसी दूसरी लैंग्वेज में बात करना चाहे या किसी प्रश्न का जवाब देना चाहे तो जो हमारे सभापति होते हैं, मतलब जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर होते हैं दोनों ही हाउसेस के, जिस भी हाउस में वो जवाब देना चाह रहा है, उनसे परमिशन लेकर उस लैंग्वेज में बोल सकता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। तो ये आज हमने parliamentary proceedings के बारे में सारी चीजें डिटेल में कंप्लीट कर ली है। याद रखिएगा काफी इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये, कई बार इससे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। I hope आपको चीजें समझ में आई होगी। चलिए अब इस तरह के जब भी क्वेश्चन आते हैं आप एक बात ध्यान रखिएगा, जितना हो सके, जितना ज्यादा हो सके एमसीक्यूज लगा लीजिएगा ताकि क्वेश्चंस के ऊपर आपको एक कॉन्फिडेंस बन जाए। चलिए नेक्स्ट लेक्चर के अंदर मैं आपसे मिलता हूं, आप सभी अपना ध्यान रखिएगा। जय हिंद, जय भारत।